Chapter two देख रहे हैं measurement and system of units. Measurement और सिस्टम ऑफ Units की बात करेंगे आज। अब हमारे आसपास बहुत सारी चीज होती है, कुछ आपकी उसमें नेचुरल है, कुछ हमारी बनाई हुई है यानी कि मैन मेड है, आर्टिफिशियल है। तो कोई भी फिनोमेना या एक्टिविटी हो रही है, इसके लिए हमारे पास या हमारे पास ऐसी कई चीजें होनी चाहिए जिससे हम मेजर कर सकें। अलग-अलग फिजिकल क्वांटिटीज हैं, डिफरेंट डिफरेंट आप देखेंगे, अभी हम बहुत डिस्कस करने वाले हैं, उनका मेजरमेंट होगा। जैसे मैं अगर आपको एग्जांपल दूं कि एक फ्रूट है जो एक ट्री से गिर रहा है नीचे। अब इस फिनोमेना को अगर हम समझने की कोशिश करें तो हमको क्या चाहिए, पहले तो हमको ये ट्री, इसकी हाइट चाहिए, कितना टाइम ये जो फ्रूट है मान लीजिए ऐसे गिरता है, कितना टाइम इसको लगा ग्राउंड में पहुंचने के लिए, क्या स्पीड है इस फ्रूट की। तो इन सब सवालों का जवाब देने के लिए हमारे पास डिस्टेंस, यहां से यहां तक डिस्टेंस, फिर टाइम और कितना वेट था उसका, कितना मास था। तो डिस्टेंस, टाइम और मास, इनको एक्यूरेटली रिप्रेजेंट करने के लिए हमारे पास कोई ना कोई फिजिकल क्वांटिटीज चाहिए। तो किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करने के लिए, उसका अनुमान लगाने के लिए, उसको कंप्यूट करने के लिए ये हमारे पास पहले तो यूनिट होनी चाहिए, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो इस डिस्कशन में हम फिजिकल क्वांटिटीज का बात की बात करेंगे, कैसे उसको मेजर करेंगे, कैसे डिफरेंट Units हैं उनको हम डिफाइन करेंगे, और ये भी देखेंगे कि कौन-कौन से एरर्स हो सकते हैं यदि हम इन, इन, ये तो कुछ हमने दी हैं और भी आएंगी, इन फिजिकल क्वांटिटीज को मेजर करेंगे तो क्या-क्या एरर्स हो सकती हैं, क्या-क्या उसमें कमियां दिक्कतें हो सकती हैं। किसी भी फिजिकल क्वांटिटी की यूनिट क्या होगी, किसी भी क्वांटिटी का जो स्टैंडर्ड मेजर है, एक स्टैंडर्ड मेजर हम कहते हैं कि देखिए साहब हम सत्तर किलो के हैं, सिक्सटी केजीज के हैं, तो हम केजी बोलते हैं। आपने किसी को सुना कि मैं इतने मिलीग्राम का हूं? किसी को, किसी को नहीं सुना होगा कि वेट आप किसी का भी पूछेंगे तो वो कहेगा आ, मैं इतने मिलीग्राम का, कभी नहीं सुना होगा। किसी ने कहा हाइट क्या है मेरी, तो किस आप बोलेंगे इतना five feet eight inches, nine inches, या आप सेंटीमीटर में पूछ लेंगे। आपने किसी से पूछा और उसने कहा मेरा मिलीमीटर्स में है, किसी ने नहीं कहा होगा। तो एक स्टैंडर्ड मेजर होता है, जो मेजर है यूनिट का वो बहुत डेफिनेट होना चाहिए और अनएम्बिगुअस होना चाहिए, यानी कि एक यूनिट दो चीजों को रिप्रेजेंट ना करे या दोनों दो चीजें एक ही यूनिट पे डिपेंडेंट ना हो, एकदम क्लियर हो ये इसके लिए है, केजी है वेट के लिए। अगर आप टाइम की बात करें सेकंड हो सकता है, आपका आवर हो सकता है। यूनिट इस तरीके की होनी चाहिए।
उसका मेजर समय के और परिस्थितियों के हिसाब से चेंज ना हो। और यदि हमने एक यूनिट को डिफाइन किया किसी भी फिनोमेना को लेके, तो फिनोमेना परमानेंट होना चाहिए और फिनोमेना ना चेंज हो। फिनोमेना को चेंज हो गया, पता चला यूनिट भी चेंज हो जाए, और या फिर यूनिट वही रहे, फिनोमेना चेंज हो जाए। तो जो रेप्लिका है, प्रोटोटाइप, यानी कि एक चीज का जो अनुमान है, प्रारूप है किसी भी यूनिट का, उसको आप रिप्रोड्यूस कर सके और वो आपके पास इजीली अवेलेबल हो। कैसे हम फिजिकल क्वांटिटीज की यूनिट देखेंगे और क्या सिस्टम होते हैं इस यूनिट के। फिजिकल क्वांटिटी की सीमा नहीं है, बहुत सारे हैं ये, लेकिन शुरुआत में अगर हम केवल लिमिटेड मिनिमम कुछ नंबर लें फिजिकल क्वांटिटीज के, जिसके लिए हम यूनिट डिफाइन कर लें, और फिर इन यूनिट को डिफाइन करके हम आगे और डिफाइन करें। जैसे हमने कहा किलोग्राम, ग्राम से शुरू करते हैं, किलोग्राम हो जाएगा, राइट। उसके बाद और वेट बढ़ा सकते हैं, ग्राम को नीचे कर सकते हैं, मिलीग्राम कर सकते हैं, और भी माइक्रोग्राम कर सकते हैं। तो हम शुरुआत किसी एक चीज से करते हैं, थोड़ी सी चीजें लेंगे, उसके बाद उनको देखिएगा जोड़ जोड़ के हम कैसे बनाएंगे। तो जो जो मिनिमम फिजिकल क्वांटिटीज है, इसको हम कहेंगे फंडामेंटल क्वांटिटी, जो हमने कम कम ली है शुरुआत में, और उसके बाद इन यूनिट, उनकी units को हम कहेंगे फंडामेंटल या बेस यूनिट। फिर समझिएगा, जो फिजिकल क्वांटिटीज जो हम शुरुआत में लेंगे उनको फंडामेंटल क्वांटिटीज कहेंगे और उन units को हम कहेंगे फंडामेंटल units. अब बाकी जो भी फिजिकल यूनिट है, इन फंडामेंटल units को मिलाएंगे और बताएंगे। जो आगे हमारी निकल के आएंगी इस फंडामेंटल यूनिट क्वांटिटीज से बनके, उन्हें हम कहेंगे डिराइव्ड फिजिकल units या डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज। क्वांटिटी को कहेंगे डिराइव्ड है ये, और units को कहेंगे कि ये डिराइव्ड units है। तो अलग-अलग सिस्टम अलग-अलग समय के हिसाब से अलग-अलग सिस्टम आए इनको समझने के, इनको डिफाइन करने के। एक एक करके मैं बताता हूं। एफपीएस सिस्टम, ये ब्रिटिश सिस्टम था। एफ का मतलब इसमें फुट है, पी का मतलब पाउंड है, एस का मतलब सेकंड है। फिर सीजीएस आया, ये है, ऐसा आया नहीं, मतलब आए और रह गए, अभी तक है। सी से सेंटीमीटर, जी से ग्राम, एस से सेकंड। एमकेएस की बात करें तो मीटर, किलोग्राम, सेकंड। एमकेएस है मीटर, किलोग्राम, सेकंड और ampere. SI units, SI system, इसमें सात बेस units हैं। इन सबको आप समय समय पे देखेंगे, मैं बताऊंगा इनके बारे में। एसआई सिस्टम यूनिट, ये एक इंटरनेशनली एक्सेप्टेड जनरलाइज सिस्टम है। The international system of units, जो इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ units है, उन्होंने एक्सेप्ट किया 1971 में, 1971 में।
जनरल कॉन्फ्रेंस जो वेट और मेजर की हुई और लीडरशिप जिनकी थी वो थे International Bureau of Weights and Measures, ये फ्रांस के पेरिस शहर में लोकेटेड थे। सात क्वांटिटीज को फंडामेंटल क्वांटिटीज लिया गया कि देखिए साहब ये सात को हम फंडामेंटल लेते हैं और इनका पहले हम जानकारी लेते हैं, इनके बारे में समझते हैं, फिर आप देखेंगे कि कैसे हम इनको जोड़ जोड़ के हम फाइनल कोई भी यूनिट बना सकते हैं। तो इस डिस्कशन में, इस कॉन्फ्रेंस में जो कुछ डिस्कशन हुआ, उसके बाद लेंथ, बेस क्वांटिटी लेंथ थी, इसको कहा गया हम मीटर लेंगे, सिंबल इसका एम दिया। अब ये सिंबल को बहुत ध्यान से दिमाग में, दिल में उतार लीजिए, उसका कारण ये है कि इन्हीं से आगे हमारी चीजें बनने वाली। मीटर ये लेंथ है उस पाथ का जो लाइट ट्रेवल करती है वैक्यूम में इतने टाइम इंटरवल में, बड़ा, बहुत बड़ा नंबर है तो उसको समझिएगा। इतने टाइम यानी कि this one by two nine nine seven nine two four five eight कितना हुआ इस इतने सेकंड में, जितना लेंथ लाइट ट्रेवल करती है वैक्यूम में उसे ही हम लेंथ ले रहे हैं। मास के बारे में बात करें तो किलोग्राम केजी, किलोग्राम क्या है, ये इंटरनेशनल प्रोटोटाइप जो किलोग्राम का है, यानी कि प्लैटिनम इरिडियम अलॉय सिलेंडर जो कहां रखा गया है, अभी हमारी बात हुई पेरिस फ्रांस, तो International Bureau of Weight and Measures में जो रखा गया है उसका वेट है। सेकंड टाइम के लिए सेकंड एस कहा गया, बस इस पे ध्यान दीजिएगा आप, क्योंकि आगे चल के यही चीजें काम आने वाली है, इसी के बारे में हम बात करेंगे, बाकी तो अभी डिस्कशन है। सेकंड, जो सेकंड है वो ड्यूरेशन है nine one nine two six three one seven seven zero periods का। किसका? पीरियड्स। उस रेडिएशन का जब ट्रांजिशन होता है दो जो हाइपरफाइन लेवल है सीजियम 133 एटम का, राइट, जब जो टाइम आ रहा है यानी कि जो सेकंड है वो ड्यूरेशन है इन इतने पीरियड्स का, दो हाइपरफाइन लेवल्स यानी कि ग्राउंड स्टेट से हाइपर लेवल पे जब आप जो caesium C S one three three atom इसका ट्रांजिशन होता है तो रेडिएशन का जो टाइम है वो इसमें बताया गया। इलेक्ट्रिक करंट की बात करें, एम्पियर कैपिटल ए इसको लिखा गया है, माना गया है। तो एम्पियर क्या हुआ, ये करंट है, कांस्टेंट करंट है। यदि दो बिल्कुल सीधे पैरेलल कंडक्टर्स जो कि इनफाइनाइट लेंथ के होंगे, जिनका नेग्लिजिबल बिल्कुल क्रॉस सेक्शन जीरो की तरह होगा, यानी बिल्कुल कम होगा, एक मीटर ये दूरी पे रखे गए हैं वैक्यूम में जहां कुछ भी ना हो, तो और उनके बीच में जो फोर्स लग रहा है वो है दो इंटू दस की घात minus seven, two into ten to the power minus seven newton per metre length. Nineteen forty eight में बताया गया इसको, आज भी हम इसको मानते हैं।
केल्विन के, ये थर्मोडायनेमिक टेम्परेचर है, ये फ्रैक्शन है one by two seventy three point one six. Thermodynamic temperature पानी के ट्रिपल पॉइंट का केल्विन। कितना सब्सटेंस है उसको हमने नापा, जाना मोल से, M O L E, M O L use करेंगे। मोल वो अमाउंट है सब्सटेंस का किसी सिस्टम में जिसमें बहुत सारे एलिमेंट्री एंटिटीज हैं। जो एलिमेंट्री एंटिटीज क्या है? एटम्स। किसमें? 0.012 किलोग्राम कार्बन 12 एक मोल हो गया है। ल्यूमिनस इंटेंसिटी, इसको कहा गया कैंडेला, सीडी, सीडी ये ल्यूमिनस इंटेंसिटी है किसी एक डायरेक्शन में, ये ल्यूमिनस इंटेंसिटी है किसी डायरेक्शन में किसी सोर्स की जो एमिट कर रहा है या प्रज्वलित कर रहा है, छोड़ रहा है मोनोक्रोमेटिक रेडिएशन फ्रीक्वेंसी जिसकी है 540 इंटू दस की घात बारह, five forty into ten to the power twelve hertz, और जिसकी रेडिएशन इंटेंसिटी के इस डायरेक्शन में one by six eight three watt पर स्टेरेडियन है। ये केवल जानकारी के लिए है, इसको ना भी जाने तो कोई बात नहीं, लेकिन इनको समझें। ये डेफिनेशन या जब मोल हम यूज करते हैं तो एलिमेंट्री क्वांटिटी बतानी पड़ेगी आपको। जैसे मोल एटम का होगा, मोल होगा मॉलिक्यूल्स का, आयन का, इलेक्ट्रॉन्स का, ये इसके साथ आपको बताना पड़ेगा। डिराइव्ड units क्या है? बेसिक यूनिट हमने ली, हमने कहा सात बेसिक यूनिट है, उसके अलावा जितनी भी यूनिट आ रही हैं या तो वो बेसिक यूनिट हो, वो भी डिराइव्ड हो जाएँगी। कैसे? उनको कंबाइन करेंगे। इन सात बेस यूनिट के कॉम्बिनेशन में SI unit, standard international unit, इनको कंबाइन करके जो दूसरी चीजों की यूनिट आएगी उसे हम डिराइव्ड यूनिट कहेंगे। अब एग्जांपल देखिए, एक्सेलरेशन क्या होता है? एक्सेलरेशन होता है मास टी, यानी एक्सेलरेशन की अगर हम बात करें, ये displacement d by t square, d equal to A t square, S equal to A t square. आपको याद होगा S equal to U T plus half A t square, ठीक है। हमने कहा इसी से हमने लिया, दो चीजों को जोड़ रहे हैं तो सेम यूनिट होगी, ये भी आप मैं आगे मैं बताऊँगा, लेकिन फिलहाल के लिए आप दो चीजें तभी जोड़ सकती हैं जब उनकी यूनिट सेम हो। हाफ तो कांस्टेंट है तो ए टी स्क्वायर हो गया। अगर आपको एक्सेलरेशन निकालना है तो एस बाई टी स्क्वायर कर दीजिए, यानी डिस्प्लेसमेंट बाई टी स्क्वायर, है ना। डिस्प्लेसमेंट यानी कि डिस्टेंस है, राइट, डिस्प्लेसमेंट है। इसके लिए क्या यूनिट यूज करेंगे आप?
मीटर यूज करेंगे, अभी अभी हमने बात की कि हम मीटर में नापते हैं इसको, तो मीटर कर दीजिए। टी है, टाइम के लिए क्या यूज करेंगे, एस, और स्क्वायर है तो एस स्क्वायर कर दीजिए। अब जब कोई भी पावर ऊपर जाता है तो क्या होता है, नेगेटिव हो जाता है, तो ये क्या होगा, एम एस ऊपर जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा, यानी एम एस, एम एस की power minus two, M S की पावर माइनस टू, किसकी यूनिट हुई है, एक्सेलरेशन की। कहां से आई, बेसिक यूनिट से आई। बेसिक यूनिट फॉर्मूला एक्सेलरेशन का हमें पता है, displacement by time square, displacement metre में, टाइम एस क्योंकि स्क्वायर है स्क्वायर कर दिया, एस स्क्वायर ऊपर आया, एस की घात माइनस टू हो गया। इसको बताना इसलिए आवश्यक है क्योंकि यहीं से सारी चीजों की शुरुआत होगी, इसी से आप अपनी यूनिट निकालेंगे। एक और एग्जांपल देता हूं आपको, वर्क का, वर्क की यूनिट देखिए। वर्क क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, वर्क, ये फॉर्मूले हम देख चुके हैं, नहीं भी देखे तो कोई बात नहीं, अभी सीख लीजिए। फोर्स क्या है, फोर्स है मास इनटू एक्सेलरेशन, राइट। अब और भी यूनिट है हमारे पास फोर्स की, अभी हम जब मानते हैं कि फोर्स की यूनिट है, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं, kilogram metre, right, by S square. मैंने अभी बताया मास इंटू एक्सेलरेशन होता है फोर्स, मास हमने यहां लिख दिया केजी में, एक्सेलरेशन अभी अभी हमने निकाला एम एस की पावर माइनस टू, यानी कि एम बाय एस स्क्वायर, यही तो था। अब डिस, डिस, डिस्प्लेसमेंट भी मल्टीप्लाई करते हैं, इंटू एम कर दें, क्या क्या हो गया, किलोग्राम ये metre, metre by second square और ये मीटर। तो इसमें केजी एस स्क्वायर को तो ऊपर ले आएंगे, एस की पावर माइनस टू, मास दो बार हो गया तो एम स्क्वायर कर देंगे, ये एम स्क्वायर हो गया KG metre square S minus two, S की पावर माइनस टू, ऐसे निकालेगा ये। अब कुछ सप्लीमेंट्री units है, सप्लीमेंट्री फिजिकल क्वांटिटीज, उनके यूनिट और सिंबल। जैसे सप्लीमेंट्री फिजिकल क्वांटिटी है प्लेन एंगल थीटा, इसका एसआई यूनिट है रेडियन, इसको हम बोलेंगे आरएडी। है क्या ये? ये रेशियो है, सर्कल के हिसाब से सीखें इसको। रेशियो है जो आर्क की लेंथ है, ये आर्क की लेंथ है, रेडियस ऑफ सर्कल ये है, ये एल है, ये एंगल जो होगा इसको हम कहेंगे थीटा, थीटा होगा एल बाय, ये आर्क एल हो गया, आर रेडियस हो गया, एल बाय आर, इसको हम ए और बी मान लें, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक L, A B by R. तो एक रेडियन को डिफाइन करेंगे हम एंगल जो सबटेंड कर रहा है आर्क जिसकी लेंथ इक्वल है किसके, रेडियस के बराबर। एक डिग्री ध्यान रखिएगा पाई बाय वन एटी रेडियन होता है, या एक, या दूसरे तरीके से कहें तो एक रेडियन होता है वन एट्टी बाय पाई डिग्री के।
तो इस तरीके से समझिए इसको, ये आपका एल है या ए बी है, ये आर है, वही हमने अभी सीखा। सॉलिड एंगल की बात करें तो इसकी यूनिट हम एस आर लेंगे और इसका सिंबल एस आर लेंगे, यूनिट इसकी है स्टेरेडियन। स्टेरेडियन क्या होता है? अब सॉलिड एंगल की बात करें, ये तो एक सर्कल था। अगर हम स्फीयर की बात करें, बिल्कुल बॉल की तरह ढूंढे, बॉल की तरह समझे, तो जो रेशियो है एरिया इंटरसेप्ट हो रहा है स्फेरिकल सरफेस का, जो इस ए एपेक्स, ये पूरा हम एरिया की बात करेंगे, ये यहाँ ये एरिया सर्कल की बात करें, सर एक बात करिए, आपके पास तरबूज होता है, तरबूज का एक पार्ट काट के आप निकालते हैं, रेड रेड आता है और हम देखते हैं कि ये मीठा है कि नहीं, लाल है कि नहीं, वो एरिया हमने यहाँ से निकाला। तो जो एक एक छोटा पार्ट निकाला तरबूज से, उसको समझिएगा यहाँ पर आपका एरिया आएगा, ये इसका रेडियस है, ये रेडियस, ये रेडियस, ये रेडियस, ये रेडियस सब सेम रहेगा। तो इस हम स्टेरेडियन को कहेंगे डेल्टा ए, जो कि ये वाला एरिया है, divided by R. Delta A आएगा क्योंकि ये एरिया है, यहां से यहां तक एरिया मीटर स्क्वायर में होता है, रेडियस वन मीटर में है, आपका जो स्टेरेडियन आएगा वो एक स्टेरेडियन है। प्रैक्टिकल नॉर्म्स क्या है इन एसआई सिस्टम को अगर हमें यूज करना है? पहली चीज, यूनिट जो है हर एक फिजिकल क्वांटिटी की वो हम सिंबल से रिप्रेजेंट करेंगे। मैंने कहा था आपको कि सिंबल पर बड़ा ध्यान दीजिएगा, सिंबल से रिप्रेजेंट करेंगे। कोई भी फुल स्टॉप उस यूनिट के अंदर, यूनिट के बाहर, यूनिट के एंड में नहीं देंगे। अगर आपने किलोग्राम कहा है तो किलोग्राम मतलब केजी, केजी डॉट नहीं होगा कुछ, there should be no dot. Symbol जो यूनिट का है उसका कोई भी प्लूरल फॉर्म नहीं होगा। अगर आप कह रहे हैं मीटर, तो हम क्या करते हैं, जब हम रनिंग लैंग्वेज में लिखते हैं, अंग्रेजी लिखते हैं, तो एम टी आर एस कर देते हैं, एम टी एस कर देते हैं, ये सब नहीं होगा। मीटर मतलब मीटर, कोई मीटर्स नहीं, ओनली मीटर। जो यूनिट है फिजिकल क्वांटिटी की, न्यूमरेटर जो ऊपर आएगा और जो डिनोमिनेटर आएगा उसको हम रेशियो के हिसाब से ही लिखेंगे। जैसे जो एक्सेलरेशन की यूनिट है वो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के स्क्वायर है, इसको हम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लिखेंगे तो भी मान्य है। एस स्क्वायर को ऊपर ले जाइए, एस की पावर माइनस टू आएगा, ये भी मान्य है। लेकिन कहीं आप ये लिखने लगे M by S by S, no, ये एक्सेप्टेबल नहीं है। जो पूरा नाम है यूनिट का, जो किसी ग्रेट साइंटिस्ट के नाम से लिया गया है, वो हम कैपिटल लेटर में नहीं लेंगे, लेकिन जो सिंबल है, सिंबल है उस यूनिट का, उसको हम कैपिटल लेटर में लेंगे।
जैसे यूनिट जो फोर्स की है, क्योंकि न्यूटन साहब से ली गई है, न्यूटन साहब को ऑनर करने के लिए हम लोगों ने ली है, उसको हम कैपिटल एन लेंगे, न्यूटन। इन साहब का नाम बहुत बड़ा है physics में, साइंस में। ऐसे ही पास्कल साहब थे, प्रेशर के लिए उनका नाम लिया जाता है, हम याद रखें उनका कंट्रीब्यूशन, क्योंकि नाम उनका है इसलिए पी ए, इसको हम कैपिटल में लेंगे। लेंथ को कैसे मेजर करेंगे? डायरेक्ट मेजर तो है आपके पास, मेजरमेंट लेंथ का करना है, जैसे मीटर स्केल है, अगर आप मीटर स्केल है तो आप बता सकते हैं टेन की पावर माइनस थ्री, टेन स्क्वायर, है ना, माइनस प्लस दोनों में बता सकते हैं। वर्नियर कैलिपर आपने एक्सपेरिमेंट में देखा होगा, ये हम मेजर करते हैं लेंथ को, एक्यूरेसी उसकी आती है टेन की पावर माइनस फोर मीटर तक, वहां तक वर्नियर कैलिपर से हम नाप सकते हैं। जो स्क्रू गॉज है, जो स्फेरोमीटर है, वो हम ten to the power minus five metre तक नाप सकते हैं, कितना कम डिस्टेंस है। अब इसके अलावा, इसके बियॉन्ड अगर हम नापना चाहें, जैसे एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस है, तो हमें इनडायरेक्ट तरीके इस्तेमाल करना पड़ेगा। कुछ समझते हैं कैसे करेंगे। जैसे आपको बहुत दूरी, बहुत दूर का डिस्टेंस आपको मेजर करना है, तो उसमें हम पैरेलैक्स मेथड को इंट्रोड्यूस करते हैं। जो बहुत दूरी के डिस्टेंस है, जैसे एग्जांपल लीजिए एक प्लेनेट का डिस्टेंस या स्टार का डिस्टेंस हमारे, हमारी पृथ्वी से, उसको हम पैरेलैक्स से नापेंगे, जांचेंगे। कैसे? अगर आपको एक डिस्टेंस डी नापना है, ये हमारा अर्थ है, ये प्लेनेट है, इसका डिस्टेंस यहां से यहां तक ये डी नापना है आपको, ये डी आप देख पा रहे हैं। अब इसको देखिए, ऑब्जर्वेशन के दो एस्पेक्ट हो सकते हैं, यहां से भी नाप सकते हैं, यहां से भी नाप सकते हैं, है ना। और ए और बी आपको मिल गया अर्थ पे, और डायरेक्शन है ऑब्जर्वेशन का इस डिस्टेंस स्टार से हमको फिक्स करना पड़ेगा। जैसे हम ऑब्जर्व करते हैं प्लैनेट, प्लैनेट पी को ए और बी साइमल्टेनियसली एक साथ, जो डायमेट्रिकली अपोजिट सिचुएटेड है, यहाँ पे डायमेट्रिक अपोजिट सिचुएटेड है, तो हमारे पास दो डायरेक्शन या दो, दो डायरेक्शन के ऑब्जर्वेशन बनेंगे, एक ए से लेकर पी तक एपी, एक बी से लेकर पी तक बीपी। तो क्योंकि जो डिस्टेंस है प्लैनेट का वो बहुत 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 बड़ा है, डायमीटर से अगर कंपेयर करें आपके अर्थ के, तो जो अर्थ का एंगल है थीटा वो बहुत छोटा हो जाएगा, थीटा बहुत बहुत स्मॉल होगा, लेकिन ये पैरेलैक्स एंगल होगा। मैं इसकी बात कर रहा हूं, इस एंगल की बात कर रहा हूं पैरेलैक्स, क्योंकि ये बहुत बहुत दूरी पे है तो ये थीटा बहुत कम होगा। लेकिन फिर भी थीटा का अगर हम अनुमान लगाएं तो अगर अपने इसको देखें तो arc by radius, theta will be arc equal to radius. हम जाते हैं, अगर इस तरीके से बनता है तो थीटा क्या होगा, theta will be arc by radius, यानी ये आर्क है आपके पास ए बी, इसको आप एक आर्क की तरह मान लें, है ना, और आर्क की तरह मानेंगे और आर्क बाय रेडियस, ये आर्क हो गया आपका यहां से यहां तक, और रेडियस हो गया, है ना, आर्क बाय रेडियस, यानी सीधे सीधी तरीके से हम इसको नापेंगे अपने सर्कल के हिसाब से। तो ए बी बाई ए पी यानी डिस्टेंस जो ऑब्जर्वेशन है यहां से यहां तक, ये डिस्टेंस, और यहां से यहां तक डिस्टेंस डी का, तो आपके पास डी क्या हो जाएगा, हम इसको बी मान ले, इसको थीटा मान ले, d equal to B by theta. इस एग्जाम्पल के तहत इसको समझाता हूं आपको। मून दो जगह से ऑब्जर्व किया गया, इसकी अपोजिट पॉइंट है ए बी अर्थ की, तो ये अर्थ है, ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है। जो एंगल सबसेंड हुआ मून दो डायरेक्शन जो हमारे पास है, ये एंगल की बात कर रहा हूं मैं, वो है one degree fifty four minute. Diameter earth का अगर दिया हुआ है यहां से यहां तक one point two seven six into ten to power seven metre, आपको डिस्टेंस कंप्यूट करना है मून का अर्थ से। अभी अभी हमने फॉर्मूला सीखा, डिस्टेंस क्या होगा, तो डिस्टेंस होगा वो होगा बी बाय थीटा, ये बी है और ये थीटा है, ये थीटा ये बी। अब हमारे पास बात ये बनती है कि जो थीटा है one degree fifty four minutes, one degree होता है साठ मिनट, साठ मिनट को फिफ्टी फोर से जोड़ दीजिए तो पूरा मिनट में आ जाएगा। वन वन फोर डिग्री है ये, one one four by sixty degree. अब इसको हमको रेडियन में चेंज करना है क्योंकि यहाँ पर ये जो एंगल है रेडियन में नापा जाता है। अब डिग्री और रेडियन का मैं कन्वर्जन अभी भी बता चुका हूँ, तो इस डिग्री को कन्वर्ट करने के लिए रेडियन में पाई बाय वन एटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपके पास ये थीटा आ जाएगा, ये आपका रेडियन में आ जाएगा। इसको मल्टीप्लाई करिएगा प्लीज, पाई को ट्वेंटी टू बाई सेवन ले सकते हैं। जो बी आया वो यहाँ पर दिया हुआ है। अब डी क्या है, बी बाई थीटा, बी आपने आपको दिया गया है, थीटा भी अभी आपने निकाल लिया, दोनों को डिवाइड करिए, ये आपका बी आएगा। तो इस तरीके से डिस्टेंस निकलता है, एक पैरेलैक्स, पैरेलैक्स मेथड का तरीका है। अब मेजरमेंट जो साइज है प्लैनेट या स्टार का, वो कैसे नापेंगे? साइज भी नापना है, कैसे नापेंगे? यदि डी आपका ये डायमीटर है उस प्लैनेट का, आप यहां अर्थ पे हैं, इस जगह से आप ऑब्जर्व कर रहे हैं, डी डायमीटर है और यहां से यहां तक एंगल जो सबटेंड हुआ वह है अल्फा, ये अल्फा हो गया। इसको हम कहते हैं एंगुलर डायमीटर, इसको हम कहते हैं एंगल डायमीटर। तो जो एंगल अल्फा है इसको हम कैसे डिटरमाइन करेंगे किसी भी लोकेशन पे यहां पर है अर्थ के? ये कर सकते हैं कि जो डायमेट्रिक पॉइंट इस प्लैनेट के हैं, ये पॉइंट और ये पॉइंट, इसको हम देख सकते हैं। तो ये अल्फा क्या हो जाएगा, पिछले बार की तरह, पिछले बार का डिस्कशन की तरह ये अल्फा हो जाएगा, हम जानते हैं L equal to R theta होता है, एल आपका जो आर्क होती है उसकी लेंथ आर रेडियस है, थीटा थीटा है। तो इसमें अगर ये अल्फा की बात करें तो अल्फा कितना हो जाएगा, ये D by small D, small D by capital, sorry यहां पर लिखेंगे। अगर आप देखें theta equal to L by R ना, एल क्या है इसमें आपका ये यहां से यहां तक और डी ये हो गया। अब एक डिग्री साठ मिनट के बराबर होता है, साठ मिनट को साठ से मल्टीप्लाई कर दें तो सेकंड के बराबर होता है। ये आप सीख चुके हैं, इसको आगे और बढ़ाते हैं। तो जो डी है आपका डिस्टेंस कैपिटल डी यहां से यहां तक, ये हमारे पास नोन है, डायमीटर हमारे पास नहीं है। कैसे निकालेंगे, इस फॉर्मूला में रखेंगे। प्रैक्टिकली ये अल्फा बहुत छोटा होता है, बहुत दूरी है ना, इसलिए छोटा होता है। एग्जाम्पल के तहत समझाता हूं इसको। जो सन का एंगुलर डायमीटर है उसको मेजर किया गया 1920, देखिए डिग्री हो गया, मिनट हो गया, ये सेकंड है, ये सेकंड है। अब जो कैपिटल डी है सन का अर्थ से, वो है 1.496 into ten to the power eleven. आपको डायमीटर निकालना है सन का। फिर से वही, ये अर्थ है, ये सन है, इस तरीके से नापिए इसको, बिल्कुल वही फॉर्मूला बनेगा। अब इन्होंने कह दिया कि एक जो सेकंड है वो इतने के बराबर रेडियन के बराबर होता है, तो हमको कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है, सीधा 1920 को लीजिए, इसकी जगह एक, एक है ना ये, मतलब 1920 into four point eight five into ten to power minus six कर दीजिए, आपका रेडियन में आ जाएगा। तो अल्फा निकालने की जरूरत नहीं, वो आपके पास है ही। ये सीधा फॉर्मूला लगाइए, alpha equal to D by capital D, और स्मॉल डी निकालना है हमको, तो इसका निकालना है, है ना। ये डिस्टेंस कैपिटल डी, अल्फा भी अभी निकाल लिया, यहाँ रख दीजिए, वैल्यूज आएगी 1.393 into ten to the power nine metre. अब मेजरमेंट करना है हमें बहुत छोटे डिस्टेंस का, बहुत छोटे डिस्टेंस का, यानी कि मान लीजिए साइज ऑफ मॉलिक्यूल का, तो बहुत छोटा डिस्टेंस मेजर करना है, जैसे साइज मॉलिक्यूल का है ten to power minus eight, ten to power minus ten metre, तो ये ना तो यहाँ वर्नियर कैलिपर भी यूज कर सकते हैं या कोई माइक्रोमीटर स्क्रू गॉज कर सकते हैं, क्योंकि ये इंस्ट्रूमेंट इतना तक नहीं जाएंगे, ten to power minus five तक जाता है बस। तो कुछ स्पेशल मेथड हमें लगाना होगा। तो जो ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप है ये विजिबल लाइट यूज करता है। विजिबल लाइट की रेंज क्या होती है, फोर हंड्रेड या फोर थाउजेंड ए से सात हजार ए तक, और जो ए जो जिसके ऊपर गोला देख रहे हैं वो होता है ten to power minus ten metre. तो मैं इसको बोलता हूं 400 नैनोमीटर से लेकर 700 nanometre, ten to power minus nine metre. मैंने एक जीरो कर, कर दिया इसलिए इसको नैनो बना दिया, ten to power minus nine कर दिया। तो जो ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप है वो तो रिजॉल्व नहीं कर सकता जो पार्टिकल है जो 4000 एमस्ट्रॉन्ग से या ए से नीचे है। तो जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है, ये इलेक्ट्रॉन बीम यूज करता है, विजिबल लाइट यूज नहीं करता ये। तो जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है उसका रेजोल्यूशन है पॉइंट सिक्स, तो ये रिजॉल्व कर सकता है एटम्स को और मॉलिक्यूल उसके अंदर जो है, राइट। अब इसमें क्या है कि आप एक चीज बड़ी इंटरेस्टिंग है इसमें कि जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है इसमें इलेक्ट्रॉन एक वेव की तरह बिहेव करता है, इस तरीके से, पार्टी, पार्टिकल की तरह नहीं। तो आज के समय में जो टनलिंग माइक्रोस्कोप है इनको डेवलप किया गया नैनो टेक्नोलॉजी जब पढ़ी जा रही है, और इसका बड़ा हाई रेजोल्यूशन है ताकि हम जो साइज है, छोटे छोटे साइज है, उनको हम एस्टिमेट कर सकें। तो एक और मेथड तरीका समझ लीजिए, जो साइज है मॉलिक्यूल का उसे हम कहते हैं मोनोमोलिकुलर लेयर। इसमें क्या करते हैं, जो थिकनेस है मॉलिक्यूलर लेयर की उसको हम मेजर करते हैं ताकि जो साइज है वो मॉलिक्यूलर का हम जान सके। जैसे एग्जांपल देता हूं आपको, जो थिकनेस है या मोटाई है जो लेयर की, स्टेरिक एसिड, वो किसी एक डेफिनेट वैल्यू से, एक सर्टेन डेफिनेट वैल्यू है उससे कम नहीं हो सकती। अब हम मान ले कि जो फिल्म है वो उसकी यूनिट है वन मॉलिक्यूलर थिकनेस, ये साइज बन जाएगी, डायमीटर बन जाएगी मॉलिक्यूल की। तो physics में हम बहुत छोटे डिस्टेंस से लेकर बहुत बड़े डिस्टेंस से तक जाते हैं। यानी जो साइज है न्यूक्लियस का वो ऑर्डर है टेन की power minus fourteen metre, galaxy का साइज देखेंगे तो दस की घात इक्कीस मीटर। तो इसके लिए हम स्पेशल यूनिट लेंथ के लिए जो शॉर्ट है लॉन्ग डिस्टेंस के लिए निकालेंगे। जैसे एक फर्मी है ten to the power minus fifteen metre, बहुत छोटा डिस्टेंस है ये, one F M, one angstrom, one A की पावर जो आप एक के ऊपर जो गोला देख रहे हैं इसको हम एमस्ट्रॉन्ग बोलेंगे, टेन की पावर माइनस टेन मीटर। तो एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट भी है one A U, capital A U है ये, ये one point four nine six into ten to the power eleven metre. ये है एवरेज डिस्टेंस सन का अर्थ से, उसको हम कहते हैं वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। तो एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कितना हुआ हमने अभी भी देखा। एक लाइट ईयर कितना होता है, लाइट एक ईयर में कितना ट्रेवल करती है, nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन मीटर। एक पारसेक क्या होता है, three point zero eight into ten to the power sixteen. तो एक पारसेक एक डिस्टेंस है, एक angstrom unit at which the distance at which एक एमस्ट्रॉन्ग यूनिट ये सबटेंड करेगी एंगल एग्जैक्टली एक सेकेंड आर्क का, यानी कि एक सेकेंड है, एक सेकेंड हम सीख चुके हैं, एक मिनट एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक एमस्ट्रॉन्ग यूनिट इतनी होती है कि वो एक सेकेंड का डिस्टेंस सबटेंड करे किसी भी डिस्टेंस पे, ठीक। तो ये पारसेक, ये वाला डिस्टेंस जो होगा एक पारसेक होगा, ये एक डिग्री, एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट ये एक पारसेक के बराबर होगा। अब देखिए L, L equal to R theta होता है, यहां पर हम रख दीजिए तो आर क्या होगा, एल बाय थीटा, इसकी जगह वन ए यू और इसकी जगह वन सेकेंड, इन दोनों की वैल्यू आपको पता है, यहाँ रख दीजिए इन दोनों को मिला के, और आपके पास वन पार्सेक की वैल्यू आ जाएगी। मेजरमेंट ऑफ मास, अब मास का मेजरमेंट कैसे करेंगे? किसी भी सब्सटेंस में जितना कंटेंट होता है, जितना मैटर उसमें होगा, उसे हम मास कहते हैं। अब क्योंकि मास एक बड़ी इंटरनल प्रॉपर्टी है, ये बाहर की बाहर का अगर देखिए कि भाई टेम्परेचर हो या प्रेशर है, उस पर डिपेंडेंट नहीं होती। किसी भी ऑब्जेक्ट का ले लीजिए, उसका मास उसका ओरिजिनल कंटेंट होता है। तो जो मेजर है मास का, इसको हम बड़े सिंपल बैलेंस से कर सकते हैं। इसमें क्या करते हैं कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है जो इस पर लग रहा होगा, इसको हम कंपेयर कर लेते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स किसी और किसी स्टैंडर्ड ऑब्जेक्ट से। मान लीजिए ये है, तो जो मास है, अगर हम फोर्स की बात करें तो mg इस तरीके से ग्रेविटेशनल आपका मास लगता है, ग्रेविटेशनल फोर्स तो mg होता है और ग्रेविटेशनल मास पे लग रहा होता है m पे। तो मास हम इस बैलेंस से डिसाइड करते हैं, इस, इस ग्रेविटेशनल मास के बैलेंस से डिसाइड करते हैं। तो ग्रेविटेशनल मास किसी ऑब्जेक्ट का वो किसी भी जगह पे, अर्थ पे किसी भी जगह ले लीजिए, वहां पर सेम होना चाहिए। तो gravitational force F equal to M G, ये ग्रेविटेशनल फोर्स की संख्या है। किसी भी ऑब्जेक्ट पे जो m जिसका मास है उसे हम वेट कहते हैं। M होता है मास जो उसका ओरिजिनल कंटेंट है। जब इस पर ग्रेविटी लगने जा लगने लगती है तो जो फोर्स बनता है उसे हम F equal to M G, इसको हम ग्रेविटेशनल फोर्स कहते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि जो वेट है बॉडी का वो किसी भी जगह पे अगर ले जाएं तो पूरी तरीके से इस जी पे डिपेंड कर रहा है, क्योंकि मास तो चेंज नहीं होगा, किसी भी जगह ले जाइए आप, ग्रेविटी जो लग रही है उसके हिसाब से चेंज होगा। जैसे अगर आप किसी भी बॉडी को ले जाएं मून पे और किसी और प्लैनेट पे, तो अर्थ से डिफरेंट होगी क्योंकि ग्रेविटेशनल पुल वहां का डिफरेंट होगा। जब हम एटम और मॉलिक्यूल की बात करते हैं तो जो किलोग्राम है ये एक कन्वीनियंट यूनिट नहीं होगी, क्योंकि किलोग्राम जैसे एक अच्छा खासा भार होता है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसको A M U atomic mass unit में मेजर करने की कोशिश करते हैं। तो C twelve, carbon twelve isotope है कार्बन का, और इसका अगर एक बटे बारह मास किया जाए तो ये एक ए एम यू के बराबर होता है एटॉमिक मास यूनिट के बराबर। कहने का मतलब ये है कि एक ए एम यू होगा one point six six into ten to the power minus twenty seven K G, one एक दशमलव छः छः और दस की घात माइनस सत्ताईस। इसको हम वन यू के हिसाब से भी कर सकते हैं, एम यू कब तक लिखते रहेंगे, वन यू कर देते हैं। तो physics में आप देखेंगे कि हमारे पास वैरायटी बहुत है मास की, जितना हम जानते हैं। Ten to the power minus thirty K G, minus thirty K G, सोचिए कितना कम है ये, और दस की घात पचपन कितना ज़्यादा है ये।
जो मासेस बड़े बड़े हैं, जैसे प्लैनेट है, स्टार है, अपने अर्थ की बात कर लीजिए, इसको हम कैसे पता करते हैं न्यूटन लॉ ऑफ ग्रेविटेशन से। जैसे छोटा मास हो, जैसे एटॉमिक पार्टिकल या एटम हो, तो हम मास स्पेक्ट्रोग्राफ का यूज करते हैं। इस तरीके में क्या होता है कि जो रेडियस होता है ट्रेजेक्टरी का किसी भी चार्ज पार्टिकल का इलेक्ट्रिक फील्ड में या मैग्नेटिक फील्ड में, वो प्रोपोर्शनल होता है मास किसके, चार्ज पार्टिकल के। अब समय की बात आती है मेजरमेंट ऑफ टाइम। पहले कैसे होता था, टाइम कैसे मेजर करते थे? जो सनलाइट जब पड़ती थी किसी पे, तो जो ऑब्जेक्ट की शेडो होगी उस शेडो के लेंस से पता चलता था कि भाई टाइम क्या है, उसके हिसाब से लोग पता करते थे। उसके बाद पेंडुलम का इन्वेंशन हुआ, उसके बाद बहुत सारे मेजरमेंट हो गए। आज तो बहुत हमारे पास एटॉमिक क्लॉक के क्लॉक्स है। किसी भी टाइम को मेजर करने के लिए एक क्लॉक की जरूरत होती है, उसके बीच में इंटरवल से हम नाप लेते हैं। अब और हमें बेटर टाइम चाहिए तो एटॉमिक क्लॉक हमारे पास है। एटॉमिक क्लॉक आपको अगर जीपीएस सैटेलाइट्स का नाम सुने होंगे या जीपीएस के बारे में जानते होंगे तो उनके सैटेलाइट में एटॉमिक क्लॉक लगी होती है। इतनी इतनी ज़्यादा ये sophisticated state of the art है। अगर छोटा टाइम पता करना है, कैमरा, मल्टी फ्लैश फोटोग्राफी, ये सब हम यूज़ कर सकते हैं। एक्यूरेसी और प्रिसीशन। अब कब भी आप मेजर करते हैं तो जैसे आपने कहा मेरी height two five feet seven inches है या फाइव फीट इलेवन इंचेस है, क्या ये पक्का पता है आपको फाइव फीट इलेवन इंचेस है? क्या वो five point five eleven inches और आगे दो यूनिट और नहीं हो सकती, दो यूनिट कम नहीं हो सकती, है ना? आपने एक नंबर बताया। तो हम पहले तो पता करें एक्यूरेसी और प्रिसीशन में डिफरेंस क्या होता है। एक्यूरेसी का मतलब ये होता है, या एक्यूरेसी मेजरमेंट में जो आती है वो एक मेजर है कि how close the measured value is with the truth value of the quantity. मैं इसको समझाऊंगा आपको। प्रिसीशन का मतलब ये होता है कि किस रेजोल्यूशन या लिमिट तक क्वांटिटी को मेजर किया गया है। अब इसको इस तरीके से समझिए, पहले मैं एग्जांपल देता हूँ फिर आगे भी आ रहा है। ऐसा है कि अब एक्यूरेसी की बात अगर हम करेंगे तो मान लीजिए टू एक्चुअल यूनिट है, ये प्रिसाइज वैल्यू है, आपकी वैल्यू आई 2.1, तो एक्यूरेसी कितनी हुई इसकी 0.1 और ये 0.0, ये एक्चुअल वैल्यू है, ये 0.1। अब 2.0 पे आपकी वैल्यू आई 2.2, तो कौन सा ज्यादा एक्यूरेट है? 2.1 ज्यादा करीब हो गया। अगर 2.01 आ गया तो ये ज्यादा करीब हो जाएगा 2 के, इसे एक्यूरेसी कहते हैं। और प्रिसीशन की बात करें तो प्रिसीशन का मतलब ये होता है कि किस लिमिट तक ले गए। जैसे आपने कहा 2.2, बहुत बढ़िया, 2.22, 2.223, ये ज्यादा प्रिसाइज हो गया क्योंकि इसमें ज्यादा लेवल तक आपने मेजर किया है, बहुत जिसे कहते हैं करीब वैल्यू और सही वैल्यू तक लेके गए हैं आप। अगर आपका डिजिटल वॉच है आपके पास, वो आपको टाइम दिखा रही है दस, ग्यारह, बारह, ये ए एम सुबह का समय हो रहा है, दस बज के ग्यारह मिनट और बारह सेकंड। ये बड़ी प्रिसाइज है क्योंकि इसका लीस्ट काउंट आपका एक सेकंड है। लेकिन अगर आप देखें, आपके जो दादाजी होंगे उनके हाथ की घड़ी देखिए, वो बजा रही होगी दस बज के तेरह मिनट, यानी कि ग्यारह ग्यारह मिनट ये हो रहा है, दस बज के ग्यारह मिनट और बारह सेकंड। तो जो लीस्ट काउंट है इसका एक मिनट है, यानी सेकंड तो है नहीं, इसका मतलब ये थोड़ी कम प्रिसाइज है। यदि डिजिटल वॉच थोड़ा स्लो चल रही हो तो अगर टाइम कंपेयर करें किस वॉच से, इस वॉच से, तो उसकी एक्यूरेसी नहीं है, लेकिन प्रिसाइज है। यदि ग्रैंडफादर आपके वो उनकी घड़ी वो करेक्ट टाइम शो कर रही है, तो टाइम जो मेजर किया इस वॉच से उसका एक्यूरेसी ज़्यादा हो गया, प्रिसीशन कम हो गया। तो फिजिकल क्वांटिटी जितनी भी है, हम चाहेंगे कि एक्यूरेसी अच्छी खासी हो और प्रिसीशन भी अच्छा हो, क्योंकि प्रिसीशन डिपेंड करता है क्या लीस्ट काउंट है आपके इंस्ट्रूमेंट का। मैंने जैसे बताया 2.2, 2.22, 2.223, तो क्या किस प्रिसीशन तक लेके जा रहे हैं। रेडियस ऑफ रेडियस किसी स्फीयर का, अगर आपको इसका रेडियस मेजर करना है माइक्रोमीटर स्क्रू गॉज से, तो ये ज़्यादा प्रिसाइज होगा बनिस्बत कि आप वर्नियर कैलिपर से किए। वर्नियर कैलिपर टेन की पावर माइनस फोर मीटर तक जा सकता है इसकी आपकी प्रिसीशन और नापने की। और माइक्रोमीटर स्क्रू गॉज की बात करें तो ten to the power minus five metre तक जाता है। अगर किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को आप मेजर करते हैं एक्यूरेसी से, तो पहला तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, आता है कि कौन उसे मेजर करता है, उसकी स्किल क्या है, क्वालिटी क्या है इंस्ट्रूमेंट जो आप यूज़ कर रहे हैं, तरीका क्या अपनाया गया है, और इंटरनल एक्सटर्नल फैक्टर भी आते हैं जो एक्सपेरिमेंट को अफेक्ट करेंगे। अब एरर्स क्या क्या आ सकती हैं मेजर में, जब भी हम अलग अलग फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करते हैं लेबोरेटरी में अलग अलग अपरेटस को लेके, तो इनएक्यूरेसीज आती हैं। ये ये बिल्कुल फैक्ट बात है, हर चीज़ में इनएक्यूरेसी थोड़ी बहुत रहती है और इसको जितना दूर किया जाए, जितना जितना एक्यूरेट किया जाए उतना अच्छा है। रिजल्ट में अगर कोई इनएक्यूरेसी आती है तो हमेशा आपने रिसर्च पेपर वगैरह जब आगे लिखेंगे, आप देखेंगे कि उसमें बताएंगे कि इतनी इना, इतना एक्यूरेट है, इतना प्रिसीशन है। तो जो इनएक्यूरेसी है मेजरमेंट में जो आती है उसे हम एरर कहते हैं कि एरर है। और ये एरर कोई गलत चीज़ नहीं है, कोई ऐसी वो नहीं है, एरर एक नेचुरल चीज़ है, जो चीज़ बतानी चाहिए, जो चीज़ आप बता सकते हैं। देखिए इसमें ये कमी है, ये एरर है, लेकिन वो एरर आपको आप बता रहे हैं, इसका मतलब पता है कि इतनी एरर, समझ रहे हैं इस बात को। physics में जो एरर है मेजरमेंट में, उसको हम दो तरीके से क्लासीफाई कर सकते हैं। एक सिस्टमेटिक एरर है, एक आपका रैंडम एरर है। सिस्टमेटिक एरर क्या होती है?
सिस्टमेटिक एरर मतलब वो एक ही डायरेक्शन में जा रही है, या तो पॉजिटिव में चली जाएँगी, पॉजिटिव पॉजिटिव में, या फिर नेगेटिव नेगेटिव में जा रही है वो। तो ये जो एरर है एक साथ पॉजिटिव और नेगेटिव नहीं हो सकती, एक साथ नहीं हो सकती। अब सोर्सेज बताता हूं कि सिस्टमेटिक एरर में कहां कहां से आती है। जैसे आपका इंस्ट्रूमेंट एरर है, ये कहां से आती है? अगर मान लीजिए आपका जो इंस्ट्रूमेंट बनाया गया है उसका डिजाइन ठीक नहीं, इम्प्रॉपर या इम्परफेक्ट डिजाइन है, कैलिब्रेशन उसका ठीक से नहीं किया गया है। जैसे अगर कोई ऑब्जेक्ट, आप सस्पेंशन की बात कर रहे हैं, सस्पेंड किया एक स्प्रिंग बैलेंस से, और उसका जैसे स्प्रिंग बैलेंस में आपने उसको सस्पेंड किया वो पॉइंट वन ग्राम दिखा रहा है, जीरो दिखाना चाहिए उसको, तो ऑलरेडी इसमें पॉइंट वन ग्राम का तो इंस्ट्रूमेंट का एरर है। तो जितने भी ऑब्जर्वेशन या जितने भी मेजरमेंट आप इससे लेंगे वो तो पॉइंट वन ग्राम ज़्यादा ही दिखाएंगे आपको, है ना। ये सिस्टमेटिक सिस्टमेटिक एरर किसको कहते हैं, एक्सपेरिमेंट में आएगी आपकी। एक दूसरा एरर होता है error due to imperfection in experimental technique या प्रोसीजर। जो तरीका अपनाया आपने, जो प्रोसीजर अपनाया, जो जो स्टेप्स अपनाया आपने, उसमें कुछ कमियां हैं। एक एग्जांपल दूंगा आपको, जैसे आप टेम्परेचर नाप रहे हैं शरीर का, ह्यूमन बॉडी का, कोई भी इम्प्रॉपर कॉन्टेक्ट अगर है थर्मोमीटर का बॉडी के साथ तो वो मेजर आपको एरर देगा। एक्सटर्नल फैक्टर जैसे टेम्परेचर हो, प्रेशर हो, ह्यूमिडिटी है, ये भी आपको सिस्टमेटिक एरर ही देते हैं मेजरमेंट में। पर्सनल एरर, अब ये क्यों आता है? ये किसी इंडिविजुअल की एक एक तरफ की बायसनेस है, उसकी केयरलेसनेस है, उसकी सही तरीके से वो बैठा नहीं है, खड़ा नहीं है, एपरेटस ठीक से रखा नहीं है, तो ये पर्सनल एरर है। सिस्टमिक सिस्टमेटिक एरर को हम दूर कर सकते हैं अगर हम जो एक्सपेरिमेंटल टेक्निक्स है उसको इम्प्रूव करें, सही करें, अच्छे क्वालिटी के इंस्ट्रूमेंट लें और आपका पर्सनल बायस है, आपकी कोई कमी है, उसको दूर करें। रैंडम एरर्स, रैंडम एरर्स क्या होते हैं? या रैंडम एरर ऐसे होते हैं जो जिसका बारे में आपको पता नहीं। ये हो सकता है कि इरेगुलर हो, आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते इसको। अब हो सकता है किसी समय टेम्परेचर इतना ज्यादा हो गया कि आपको अलग सी रीडिंग आ रही है, किसी समय टेम्परेचर इतना कम हो गया कि अलग सी रीडिंग आ रही है, बिल्कुल अलग रीडिंग आ रही है। तो ये जो एरर्स हैं ये दोनों पॉजिटिव भी हो सकते हैं, एक ही टाइम पे नेगेटिव भी हो सकते हैं। ये एरर हम कैसे एस्टिमेट करेंगे? हम क्या करेंगे, बहुत सारे ऑब्जर्वेशन ले लेंगे, उन सबका एवरेज ले लेंगे, सबको जोड़ के जितने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन उसे डिवाइड कर देंगे, जिसको हम मीन या एवरेज भी कहते हैं। एस्टिमेट कैसे करेंगे एरर को? एक एब्सोल्यूट एरर है और एक एवरेज एब्सोल्यूट एरर है, इस तरीके से कुछ एस्टिमेशन कर सकते हैं। जो मैग्नीट्यूड या जो मान है या डिफरेंस इंडिविजुअल मेजरमेंट का और जो ट्रू वैल्यू है उस क्वांटिटी की, उसको हम एब्सोल्यूट एरर कहते हैं। जैसे मान लीजिए उसकी ट्रू वैल्यू, एक एग्जांपल देता हूं, आपका वेट है मान लीजिए 50 केजी और 49 केजी आ रहा है अगर आप नापते हैं, तो आपको पता है कि एक केजी का डिफरेंस आ रहा है।
अगर ट्रू वैल्यू है और 49 आ रहा है तो एक केजी का डिफरेंस है, इसी को हम एब्सोल्यूट एरर कह सकते हैं। अगर हमारे पास ये 40 के, ये 50 के जी है नहीं, ट्रू वैल्यू है नहीं, तो हम क्या करेंगे, एवरेज वैल्यू सबसे बढ़िया होता है ट्रू वैल्यू। हम क्या करेंगे कि हमारे पास अलग अलग ऑब्जर्वेशन आ गए, ए वन से लेकर मान लीजिए ए एन तक, एन ऑब्जर्वेशन है। अर्थमेटिक मीन निकालेंगे, सबको ए वन से लेकर एन तक जोड़ दीजिए, यहाँ से यहाँ तक जोड़ दीजिए। और मान लीजिए एन ऑब्जर्वेशन है, जैसे आपने तीन ऑब्जर्वेशन लिए, ये 49 ले लिया, कभी 48.5 आ गया, कभी 51 आ गया आपका वेट। इन तीनों को जोड़िए और तीन से डिवाइड कर दीजिए, तीन बार किया ना, तो ये इसको हम मीन कहते हैं, ए बार की तरह लिखते हैं, one by N I to N. Sigma मतलब होता है जोड़, इन तीनों का जोड़ को हम सिग्मा से लिखते हैं। वन से लेकर एन तक जाएंगे, मतलब तीन है तो तीन बार जाएंगे, चार है तो चार बार जाएंगे, और इनको जोड़ लेंगे। और उसके बाद जो मेजर होगी किसी भी फिजिकल क्वांटिटी की, ये जो आपका मीन आया है उसका प्लस माइनस जो डेल्टा ए मीन के साथ जो डिफरेंस है वो आया। इसका मतलब ये है कि कोई भी मेजरमेंट जो फिजिकल क्वांटिटी का है वो तो या तो आपके मीन से प्लस ये वाला डेल्टा ए होगा, डेल्टा मीन जो डिफरेंस आया मीन में, और या फिर माइनस होगा। एक एरर है रिलेटिव या फ्रैक्शनल एरर। अब रिलेटिव और फ्रैक्शनल एरर कैसा होता है, इसको हम कैसे डेजिग्नेट कर रहे हैं, इसको हम ये डेल्टा ए बार से, ए बार आप अभी समझ लीजिएगा कि ये मीन है। तो जो रिलेटिव एरर है वो रेशियो है, यानी डिवीजन है, मीन एब्सोल्यूट एरर इसका और मीन वैल्यू जो अभी अभी मैंने निकाल के दिखाया था आपको, वो चीज वैल्यू होती है, इसका मीन, इसका रेशियो है। परसेंटेज एरर की बात करें तो जब रिलेटिव एरर इसको हम एक्सप्रेस करेंगे परसेंटेज ए में, तो इसको हम परसेंटेज एरर कहते हैं। यानी आपका जो डेल्टा ए आ गया, इसको आप, यानी कि ये delta A bar by A bar, इसको सौ से मल्टीप्लाई करिए, परसेंटेज में निकालिए, इसको हम परसेंटेज एरर कहते हैं। इसका एग्जाम्पल देखेंगे ताकि आपको ये क्लियर हो जाए कि जो शब्दों में पढ़ा है वो कैसे करते हैं। एक एक्सपेरिमेंट है जिसमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ग्लास का आ रहा है, म्यू, म्यू से इसको बताते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, वो ग्लास का कुछ इस तरीके से आ रहा है। इसकी कितनी आपके पास वैल्यूज है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः वैल्यूज हैं आपके पास। आपको कैलकुलेट करना है, बताना है average absolute error, relative error और परसेंटेज एरर। आपको ये एक्सप्रेस भी करना है रिजल्ट किस टर्म में, एब्सोल्यूट एरर या परसेंटेज एरर में। सबसे पहली कार्रवाई हमारी ये होगी कि हमको बताया गया है कि एरर कुछ आ रहा है, तो हम मीन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालेंगे। 1.54 से लेकर 1.45 जितनी भी छह संख्या है उन सबको जोड़ दीजिए, छह से डिवाइड कर दीजिए, आपका 1.51 आ गया। अब हम क्या करेंगे, एक एक करके इनका डिफरेंस निकालेंगे। पहले इन दोनों का, यानी कि 1.51 को 1.54 से सब्ट्रैक्ट करेंगे, ऐसी इन दोनों का निकालेंगे, ऐसी करके छः छः के छः का निकाल लेंगे। जो एक्यूरेसी है दो डिजिट का डेसिमल के बाद, और इसको हमने कंसीडर किया है, और एब्सोल्यूट एरर हर एक ऑब्जर्वेशन का निकाल लेंगे। मैं पहला वाला बताता हूँ, 1.51 को जब माइनस करेंगे 1.54 से तो 0.03 माइनस में आएगा। ऐसी बाकी आप सारे कर लेंगे, इसमें कुछ माइनस में आएंगे, कुछ प्लस में आएंगे।
अब अगर आपको मीन एब्सोल्यूट एरर निकालना है तो जो जो चीज़ें आई थी, जो जो अभी आपने छह वैल्यू निकाली ना माइनस करके, उन सब का एब्सोल्यूट वैल्यू लेंगे आप, यानी कि माइनस को प्लस कर देंगे और जितने माइनस है वो प्लस कर देंगे, प्लस तो प्लस ही रहेंगे, सबको जोड़ देंगे, छः से डिवाइड कर लेंगे, यानी कि इन सबको जोड़ेंगे तो साइन हटा के, माइनस साइन हटा के पॉइंट टू सिक्स आएगा, डिवाइड करेंगे छः से तो zero point zero four three, इसको हम दो डेसिमल तक, जैसे हमने पहले बताया, दो डेसिमल तक लेंगे, दो डेसिमल, दो वैल्यू आफ्टर डेसिमल, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर क्योंकि ये तीन है तो चार ले सकते हैं इसको, अगर यहाँ पाँच से ज़्यादा होता तो हम इसको चार की जगह पाँच कर देते, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर हो गया। अब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ग्लास का, जिसका एब्सोल्यूट एरर ये है, वो क्या हो सकता है, या तो 1.51 से जुड़ेगा 0.04 या 1.51 से घटेगा 0.04। तो अगर हम इसको जोड़ें और घटाएं, बेसिकली कहने का मतलब ये है कि जो वैल्यू है ये वाली, वो 1.51 और 1.47 के बीच में रहेगी। रिलेटिव एरर निकालने के लिए हम जो डेल्टा एन बार है और एन बार है, एन बार हमने ये कहा ना, इसीलिए हम कह रहे हैं, तो ये 0.05 डेल्टा एन बार आया और डेल्टा एन बार तो आप निकाल ही चुके हैं, देखिएगा ये एन बार आप आपने निकाला 1.51, इन दोनों को हम डिवाइड कर देंगे, यानी कि 0.04 को डिवाइड करेंगे 1.51 से, ये आपका 0.03 आएगा क्योंकि हम दो डेसिमल तक ले रहे हैं। परसेंटेज एरर निकालना है तो 0.03 जो आया उसको 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, वो आपका 3% आ गया, यानी कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ग्लास का जिसका परसेंटेज एरर क्या है 1.54 और प्लस माइनस तीन परसेंट, यही आपका फाइनल आप बता सकते हैं अपना ये बता के कि भाई देखिए इसका इस ये ऑब्जर्वेशन में हमें ये पता चल रहा है कि 1.54 का ये एरर होगा 3%। कॉम्बिनेशन ऑफ एरर, जब हम एक्सपेरिमेंट करते हैं जिसमें बहुत सारे मेजरमेंट होते हैं तो हमें ये भी जानना ज़रूरी है कि एरर्स हर मेजरमेंट में आ सकते हैं। अलग अलग काम हो रहे हैं तो अलग अलग जगह पे मेजरमेंट ले रहे हैं तो अलग अलग दिक्कतें आएंगी। जैसे मैं एग्जांपल अगर आपको समझाऊं तो किसी एक्सपेरिमेंट में हमको पता करना है किसी ऑब्जेक्ट या सब्सटेंस की डेंसिटी, तो डेंसिटी निकालने के लिए मास और वॉल्यूम की संख्या हमको निकालनी पड़ती है। मास और वॉल्यूम जब हम निकालते हैं सब्सटेंस के तो इसमें मास और वॉल्यूम मास और वॉल्यूम में भी एरर आएगा। तो हमको पता होना चाहिए कि एरर ये आपका डेंसिटी में आया है, क्योंकि डेंसिटी में इन्वॉल्व है मास और वॉल्यूम, मास और वॉल्यूम में अलग अलग एरर आ सकते हैं। तो एरर सम में और डिफरेंस में कैसे आएंगे? दो क्वांटिटी आपके पास है ए और बी, और ये मेजर वैल्यू है A plus minus delta A और B plus minus delta B. तो डेल्टा ए और डेल्टा बी क्या हुआ, ये नई चीज आ गई यहाँ पे, ये एब्सोल्यूट एरर है जो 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 अभी अभी आपने सीखा एब्सोल्यूट एरर क्या होता है। तो हमको पता क्या, क्या करना है, डेल्टा जेड यानी कि कंबाइंड एरर क्या है, वो सम क्या होगा, आपको डेल्टा जेड निकालना है। आप जेड का अभी अभी हमने कहा कि जेड हम निकाल रहे हैं ए और बी का दोनों का, दोनों की संख्या जोड़ के। तो Z plus minus Z delta Z क्या होगा, या तो ए में ये डेल्टा ए जुड़ेगा या घटेगा, या बी में डेल्टा ए डेल्टा बी बढ़े जुड़ेगा या घटेगा। अब इन दोनों को हम ऐड कर देंगे क्योंकि इसकी जगह हम ये लेंगे, इसकी जगह ये लेंगे। तो ए और बी को अलग कर लीजिए, ए प्लस बी, और प्लस माइनस को रहने दीजिए क्योंकि आपको ये प्लस माइनस यहाँ लाना है, plus minus delta A plus delta B. तो जो मैक्सिमम हो सकता है पॉसिबल एब्सोल्यूट एरर जेड में, वो डेल्टा जेड हो सकता है, जो कि आप ये संख्या देख पा रहे हैं, delta A plus delta B. अगर हम डिफरेंस की यहीं पे बात करें तो जेड का मतलब है ए माइनस बी और Z plus minus delta Z, जैसे हमने ये वाला किया था, तो यहाँ पर हम प्लस की जगह नेगेटिव का साइन लेंगे। वही काम करेंगे, ए और बी को अलग कर देंगे, प्लस माइनस लेके ये, अब यहाँ पर क्योंकि ये प्लस माइनस है और ये प्लस माइनस है और ये माइनस साइन बाहर है तो ये माइनस और प्लस हो जाएगा, इसीलिए हमने एक बार माइनस लिखा, एक बार प्लस, माइनस ऊपर आया प्लस है नीचे आया, यानी कि अगर ये प्लस है तो ये माइनस है, ये माइनस है तो ये प्लस है। इसका मतलब प्लस माइनस डेल्टा जेड क्या होगा इस केस में, जब हम सब सब्ट्रैक्शन ले रहे हैं तो ये प्लस माइनस यहाँ होगा डेल्टा ए और यहाँ माइनस प्लस होगा, माइनस ऊपर है यहाँ पर ध्यान रखिएगा। तो चार पॉसिबल हमारे वैल्यूज आ गए, प्लस ए डेल्टा ए के साथ minus delta B, plus delta A के साथ plus delta B, minus delta A के साथ माइनस डेल्टा बी और माइनस डेल्टा ए के साथ प्लस डेल्टा बी, जिसमें ये प्लस ए जो प्लस दोनों प्लस है ये मैक्सिमम वैल्यू होगी, और जिसमें दोनों जो मैक्सिमम वैल्यू है एब्सोल्यूट एरर की, क्योंकि मैक्सिमम ये होगी और आपके पास मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी क्योंकि ये चीज़ आ चुकी है, तो delta A plus delta B Z के लिए कंबाइंड। अब इसका हम एग्जाम्पल ले लेंगे। अच्छा, एक और रूल ये जो कह रहा है, जब दो क्वांटिटी को हमने ऐड किया सब्ट्रैक्ट किया तो जो एब्सोल्यूट एरर आ रहा है फाइनल रिजल्ट, वो सम क्या होगा, बेसिकली एब्सोल्यूट एरर अलग अलग इंडिविजुअल क्वांटिटी का। बस ये समझ लीजिएगा कि दो तीन चीज़ों को नाप रहे हैं, दो तीन चीज़ों में एरर आ रही है, तो फाइनल एरर दो तीन चीज़ों के कंबाइंड एरर को जोड़ के आएगी। इलस्ट्रेशन करते हैं इसका, मतलब एक एग्जांपल देख लेते हैं ताकि आप ये समझ जाए कि ये हुआ कैसे, क्या हुआ इसमें। ये इस तरीके से हुआ कि हम दो रजिस्टर ले रहे हैं और दो resistor R one is equal to आपका आया hundred plus minus three ohm और आर टू आया two hundred plus minus four ohm. ये हमने सीरीज में कनेक्ट कर दिया। तो सीरीज में कैसे कनेक्ट करते हैं, एक ये है फिर ये है। आपको मैक्सिमम एब्सोल्यूट एरर निकालना है जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है इस कॉम्बिनेशन का। अच्छा, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस जो आ रहा है इसको आपको परसेंटेज एरर में भी बताना है। तो अब सबसे पहले ये आर जो रेजिस्टेंस है प्लस माइनस डेल्टा आर क्या होगा, जैसे अभी अभी हमने सीखा थ्योरी में, इन दोनों के जोड़ का होगा, यानी आर वन और ये are to तो आर वन are to जोड़ दीजिए। यहाँ पर दिया हुआ हंड्रेड प्लस माइनस थ्री यहाँ पर दिया है two hundred plus minus four तो हंड्रेड और टू हंड्रेड और टू हंड्रेड अलग से जुड़ जाएँगे, प्लस माइनस लेके आप इन दोनों को जोड़ेंगे, थ्री प्लस फोर वो होगा सात, तो थ्री हंड्रेड प्लस माइनस सात ओम हो गया। इन दोनों को अलग जोड़ा, इन दोनों को अलग जोड़ा, क्योंकि ये बेसिक वैल्यू है, ये आपकी एरर वैल्यू है। तो मैक्सिमम एब्सोल्यूट एरर क्या आ गया, हो गया ये सात ओम आ गया। परसेंटेज एरर निकालना है तो डेल्टा आर लीजिए, डेल्टा आर कितना आया सात, एक्चुअल आर क्या था थ्री हंड्रेड, ये थ्री है, थ्री हंड्रेड है। डेल्टा आर बाय आर करके हंड्रेड कर दीजिए, आपका टू पॉइंट थ्री परसेंट आएगा। यानी जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आ रहा है परसेंटेज एरर में, वो आपका सीधा थ्री हंड्रेड प्लस माइनस यहाँ पर आप लिख देंगे टू पॉइंट थ्री परसेंट जो आप यहाँ से यहाँ से आप निकाल। अब एरर प्रोडक्ट प्रोडक्ट में भी आ सकती है, डिवीजन में भी आ सकती है। अब आपने कहा कि दो अलग अलग चीजें हम कर रहे थे, उसमें ये ये प्रोडक्ट ये ये एरर आया, तो अब एरर प्रोडक्ट और डिवीजन में कैसे करेंगे? जैसे z है आपका ए बी के बराबर, तो मेजर्ड वैल्यू इसकी है ए और बी, और ए और बी का measured value A plus minus, क्योंकि मेजर्ड वैल्यू में कुछ कुछ तो कमी या एरर आ रही है, वो ए वाली है, ये बी वाली है, दोनों को जोड़ दीजिए, क्या आएगी? अच्छा, दोनों को जोड़ेंगे तो यहाँ पर क्योंकि प्रोडक्ट की बात हो रही है तो अब इसका और इसका मल्टीप्लिकेशन होगा, प्रॉपर मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, ए का बी से, ए का ए डेल्टा बी से, डेल्टा ए का बी से, डेल्टा ए का डेल्टा बी से, प्रॉपर इस तरीके से कर दीजिए। दोनों साइड को आप z से डिवाइड कर दीजिए, यानी कि ये z से डिवाइड करेंगे, ये z से डिवाइड करेंगे, ये वन वन आ जाएगा, ये डेल्टा z बाय z आ जाएगा, बाकी सब जगह नीचे z z z आ जाएगा। आप जानते हैं z equal to A B है, तो ये जो ए बी है जब इसको z से डिवाइड करेंगे तो ये वन आएगा, ये वन। बाकी हर जगह पे आप ये सब करते रहेंगे, क्योंकि आपने एल एच एस को z से डिवाइड किया है, आर एच एस को आपने ए बी से डिवाइड किया है। ध्यान रखिएगा, आपने लेफ्ट हैंड साइड को z से डिवाइड किया है और राइट हैंड साइड को भी z से डिवाइड किया है, लेकिन इस बार z की जगह ए बी। देखिए दोनों जगह हम z से डिवाइड कर रहे हैं क्योंकि z ए बी है, तो हम बाएं हाथ पे तो z ही लिखेंगे, दाएं हाथ पे z ही लिखेंगे, लेकिन उसकी जगह ए बी ले लेंगे क्योंकि z और ए बी बराबर, ए बी ए बी कैंसिल हो जाएगी। इस जगह पे हम ए ए बी लिखेंगे तो ए कैंसिल हो जाएगा, तो डेल्टा ये बी बी कैंसिल अगर हो गया, ए कैंसिल हो गया, उस हिसाब से हमारी कुछ इस तरीके से वैल्यू आ जाए। पहला ये हो गया हमारी, ये सब आप समझ गए कि ए बी से डिवाइड करके क्या आया। अब देखिएगा ये जो चीज है और ये जो चीज है ये बहुत कम आती है, बहुत छोटी आएगी, हम इसको इग्नोर कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं, क्योंकि बहुत ही छोटी आती है, बहुत छोटी आती है डेल्टा बी है ये, ये और ये। अब ये क्योंकि ये छोटी वैल्यू है तो इनका प्रोडक्ट करेंगे, मतलब छोटी वैल्यू का प्रोडक्ट करेंगे तो और छोटी वैल्यू हो जाएगी, तो हम इसको ये प्रोडक्ट वैल्यू को हटा सकते हैं, इसको इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन हम इन दोनों को जरूर रखेंगे, इन दोनों को जरूर रखेंगे। एक और एक यहां से कैंसिल हो गया तो यहां से ये आ गया, डेल्टा ए बाय ए रखेंगे हम, डेल्टा बी बाय बी रखेंगे, ए क्योंकि प्रोडक्ट हो रहा है छोटे नंबर्स का, इनको हटा देंगे। हम इसको इजीली वेरीफाई कर सकते हैं कि ये डिवीजन के लिए भी ऐसा ही सही होगा।
तो रूल क्या हुआ, दो क्वांटिटीज अगर हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं या डिवाइड कर रहे हैं तो जो मैक्सिमम रिलेटिव या फ्रैक्शनल एरर आ रहा, आ रहा है रिजल्ट में, वो सीधा सम हो जाएगा फ्रैक्शनल एरर्स अगर हमको अलग अलग क्वांटिटी को लेना हो। इसका इलस्ट्रेशन मैं बताता हूँ, आप ये चीज़ समझ जाएंगे जो अभी भी हमने की। एक एक्सपेरिमेंट है, हमको दिखाना है या बताना है डेंसिटी किसी ऑब्जेक्ट की, मास और वॉल्यूम, उसको किस तरीके से रिकॉर्ड किया गया। मास को बताया गया तीन और कुछ एरर है इसमें 0.12 का प्लस माइनस। वॉल्यूम है 10, एक्चुअल वैल्यू है लेकिन इसका एरर है plus minus plus minus one. आपको फ्रैक्शनल एरर बताना है, परसेंट, परसेंटेज एरर बताना है। आप ध्यान रखिएगा कि जो डेंसिटी होती है वो मास बाय वॉल्यूम होती है, क्योंकि हम जानते हैं रो एम बाय वी दिया हुआ है, तो फ्रैक्शनल एरर निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, delta rho by rho, delta M by M, delta V by V, जैसे जैसे हमने सब अभी इलस्ट्रेशन के पहले डिस्कशन में देखा। डेल्टा एम क्या है आपका 0.12 और एम क्या है 3, डेल्टा वी क्या है 1 और वी क्या है 10। सारी वैल्यू यहाँ रख दीजिए, 0.14 आएगा। परसेंटेज एरर निकालने के लिए इसको 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 14% आ जाएगा। उसके बाद जब हम इंडेक्स के बारे में बात करते हैं, पावर के बारे में बात करते हैं, तो पावर में जो पावर के कारण जो एरर आने वाला है, एरर ड्यू टू पावर किसी मेजर क्वांटिटी में, पावर के क्या कारण क्या एरर आता है। एक छोटा सा पावर लेके चलते हैं, ए स्क्वायर के बारे में बात करते हैं। मान लीजिए z equal to A square है, ए स्क्वायर का मतलब क्या होता है, ए इंटू ए। ये पावर की बात हो रही है, इसके कारण क्या एरर आएगा। दोनों साइड आप z से डिवाइड कर दीजिए और जैसे हम z से डिवाइड करेंगे, ये ए स्क्वायर है तो दाएं हाथ पे हम ए स्क्वायर से डिवाइड करेंगे। हम जानते हैं z, delta z by z, delta A by A plus delta A by A, यानी कि ये कितना हो जाएगा 2 डेल्टा ए बाय ए। अच्छा, एक चीज इसमें मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि डेल्टा जब आपने z equal to A dot A लिखा और आपने कहा कि मैं इसको अपने पीछे वाले से मैच करता हूं जो कि ये वाला था, ये तो यही काम किया था ना, फ्रैक्शनल एरर तो ये ऐसे ही आता है। तो फ्रैक्शनल एरर निकालने के लिए हमने इसको डेल्टा ए बाय ए और इसको डेल्टा ए बाय ए, क्योंकि दो अलग अलग क्वांटिटी है लेकिन है एक ही, लेकिन दो बार है, तो ये क्या हो जाएगा 2 डेल्टा ए बाय ए। तो fractional error z equal to A square का वो दो गुना होता है फ्रैक्शनल एरर जो ए का होता है। ए स्क्वायर का जो एरर होगा वो 2 टाइम्स होगा इस ए के। इसी तरीके से इसको जनरलाइज कर लेते हैं। जनरलाइज करने के लिए हम क्या करेंगे, z equal to A to the power n, ये ए स्क्वायर था, ए की पावर एन। अब इसी को इस तर, इसी तरीके से हम फ्रैक्शनल की तरह लिखेंगे तो डेल्टा जेड बाय जेड जिस तरीके से यहाँ 2 आया था, 3 को जोड़ दीजिए, delta, delta A by A तीन बार जोड़ दीजिए, ये क्या आएगा? N into delta A by A. तो जनरल में जनरल में क्या होगा, अगर इसको और थोड़ा सा हम आगे करें तो अभी आप इसको देखिएगा z equal to ए की पावर p, b की पावर q, c की पावर r, तो डेल्टा z बाय z होगा p इंटू ए, मतलब p into delta A by A, q into delta B by B और C R R into delta C by C. ये इन जनरल होता है। तो जो क्वांटिटी इस फॉर्मूले में है जिसका लार्जेस्ट पावर है वो मैक्सिमम एरर देगी, इसलिए ध्यान रखिएगा जिसका मैक्सिमम पावर है उसको मेजर करना एक्यूरेसी से बहुत ज़रूरी है। तो एक इसका थोड़ा सा एग्जांपल भी ले लेते हैं। एक एक एक्सपेरिमेंट है, डेंसिटी निकालनी है स्फीयर की। परसेंटेज एरर जो मास में आया है वो 0.26 परसेंट है और जो परसेंटेज एरर आया है रेडियस के मेजरमेंट में वो 0.38 परसेंट है। आपको परसेंटेज एरर निकालना है डेंसिटी के मेजरमेंट में क्या है। तो ये दिया हुआ है delta M by M into hundred equal to point two six percent. फिर से रिविजिट करना पड़ेगा फॉर्मूला जो हमने डिस्कस किया था, इस ये फॉर्मूला डायरेक्ट लिख दिया गया है यहाँ पे। Delta M by M into hundred zero point two six percent है, delta R by R into hundred point three eight percent है। तो स्फीयर की डेंसिटी क्या है? Mass by volume. Mass by volume, volume जो स्फीयर का होता है, एक स्फीयर की बात करें तो बॉल नुमा चीज़ की बात करें तो four by three pi R cube होता है इसका। अब एरर जो डेंसिटी में आएगी वो क्या आएगी? ये होगा डेल्टा एम बाय एम, जैसे मैंने बताया था ये थ्री, ये तो कांस्टेंट है, फोर बाई थ्री को छोड़ देंगे, इसको नहीं लेते, ये पावर है, और आर क्यूब है तो three delta R by R, जैसे हमने अभी इसके बारे में बताया था, ये वाले के बारे में। तो यहाँ पर क्या करेंगे, इसी डेल्टा रो बाय रो, हम, हम जानते हैं कि एरर कैसे निकालते हैं, delta rho by rho delta M by M plus three into delta R by R. ये क्या हो गया पॉइंट टू सिक्स परसेंट, ये क्या हो गया थ्री इंटू, ये क्या हो गया डेल्टा आर बाय आर, ये आपका point three eight percent. Point two six percent को जोड़ेंगे तीन गुना zero point three eight percent से, तो परसेंट एरर जो डेंसिटी में आया वो वन पॉइंट फोर परसेंट है। अगर एक और इसका एग्जाम्पल देखें, तो यदि फॉर्मूला फिजिकल क्वांटिटी का कुछ इस तरीके से, ए की घात चार, बी की घात तीन, सी की घात वन बाय थ्री और डी की घात, आपका रूट है, बेसिकली रूट क्या होता है, किसी भी, जैसे रूट डी लिखा ना, इसका मतलब होता है डी की पावर हाफ। तो ए की power four, B A A to the power four B cube divided by C की power one by three under root D. तो जो परसेंटेज एरर है मेजरमेंट ए और बी और सी डी का वो दिया हुआ है एक तीन तीन चार, आपको परसेंटेज एरर निकालना है पूरे का। तो इसको कैसे निकालेंगे, डेल्टा डब्ल्यू बाय डब्ल्यू जो पिछला डिस्कशन था उस हिसाब से, ये चार गुना हो जाएगा इसका डेल्टा ए बाय ए, ये तीन गुना होगा delta B by B by B, ये एक बटे तीन गुना होगा डेल्टा सी बाय सी, और ये वन बाई टू जैसे मैंने अभी आपको समझाया one by two power A delta D by D. जो जो वैल्यूज आपको दी है एक तीन तीन चार वो यहाँ पर रख दीजिए, जोड़िए सोलह परसेंट आएगा।
जो पीरियड है ऑसिलेशन का किसी भी सिंपल पेंडुलम में, वो हमको दिया हुआ है T equal to two pi under root L by G. L इसमें लेंथ है पेंडुलम की, वो 10 सेंटीमीटर दी हुई है और इसकी जो एक्यूरेसी है वो 1 मिलीमीटर दी हुई है। जो पीरियड ऑफ ऑसिलेशन है वो करीबन 0.5 सेकंड दिया हुआ है। जो टाइम है 100 ऑसिलेशन का, उसको मेजर किया गया एक वॉच जिसका रेजोल्यूशन 1 सेकंड है। आपको परसेंटेज एरर निकालना है जी के मेजरमेंट में, परसेंटेज एरर जी के मेजरमेंट में। तो T equal to two pi under root L by G है, जरा टू पाई को उधर ले आइए, टी बाई टू पाई। अब रूट हटाना है तो दोनों को स्क्वायर कर दीजिए, तो T square by two pi square, यहाँ T square by two pi square आ जाएगा और ये एल और जी रहेगा, रूट हट जाएगा इसका। तो आप टी स्क्वायर यहीं रखिए, टू पाई स्क्वायर को यहाँ ले जा लीजिए, तो ये क्या आ जाएगा, T square equal to four pi square L by G. अब जी का निकालना है तो जी को यहाँ लीजिए, टी स्क्वायर को नीचे ले आइए, तो फाइनल फॉर्मूला क्या बना, G equal to four pi square L T square. अब क्योंकि फॉर्मूला आ चुका है तो डेल्टा जी बाई जी क्या होगा, delta L by L plus two delta T by T. सारे जो, जो कॉन्स्टेंट्स है उसको हमने हटा दिया, उसकी आवश्यकता नहीं होती। डेल्टा एल यहाँ पर सवाल में दिया हुआ है एक मिलीमीटर, इसको सेंटीमीटर में चेंज कर लेंगे, डिवाइड बाई टेन कर दीजिए, पॉइंट वन सेंटीमीटर आ गया। लेंथ आपको दस सेंटीमीटर दी हुई है, दोनों ही सेंटीमीटर में आ गया। टोटल टाइम क्या बताया गया, क्योंकि हमारे पास सौ है, सौ ऑसिलेशन के लिए नापा गया और एक का पॉइंट फाइव सेकंड है, तो कुल मिला के कितना हो जाएगा, कुल मिला के हो जाएगा total time point five into hundred, यानी कि फिफ्टी सेकंड्स। और डेल्टा टी कितना है, एक एक सेकंड में नापा गया, वो भी आप सवाल में दिया हुआ है, इसलिए डायरेक्ट लिख देंगे। अब कैपिटल टी, क्योंकि इस फॉर्मूले से अगर लिखिए कैपिटल टी होता है T by N, small T by N, तो डेल्टा टी क्या हो जाएगा, डेल्टा टी बाय एन, ठीक, डेल्टा टी बाय एन। तो इसका मतलब डेल्टा टी बाय टी क्या होगा, डेल्टा टी बाय टी, ठीक। एन फिर से मैंने बताया कि N is a constant, so we don't take it, हम इस कांस्टेंट को नहीं लेंगे। Delta T by T, small delta T by T हो जाएगा। अब इस, इसको यहाँ पर रख दीजिए, इसकी जगह पे, ये जो था ये यहीं से तो आया था, इसलिए तो हमने निकाला। तो ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा, अब delta G by G is delta L by L, और इसकी जगह हमने ये रख दिया डेल्टा टी बाई टी। अब हमारे पास ये सारी वैल्यू हमने अभी भी ले ली, डेल्टा एल हमारा पॉइंट वन है, एल आपका टेन है, ये ट्वाइस है। डेल्टा टी बाई टी अभी अभी हमने देखा कि एक, ये एक सेकंड है और ये पचास है, मल्टीप्लाई करिए जीरो पॉइंट जीरो फाइव आएगा, और क्योंकि परसेंटेज जो एरर आएगा इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके आएगा, तो परसेंटेज एरर क्या आएगा, zero point zero five into hundred, यानी कि पाँच परसेंट। सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या होते हैं? सिग्निफिकेंट यानी कि उसकी कोई सिग्निफिकेंस होगी, और फिगर्स मतलब नंबर की बात कर रहे हैं यहाँ पर। हर एक मेजरमेंट में कुछ ना कुछ एक्यूरेसी में लिमिटेशन होते हैं।
कि जिस इंस्ट्रूमेंट से हम नाप रहे हैं उसका कुछ लीस्ट काउंट होगा, उससे नीचे नहीं जा पा रहे हम। जैसे अगर मैं बताऊं कि जो टाइम हम मेजर करते हैं अपने घड़ी से, इसमें आपका सेकंड हैंड होता है, ये कहां तक मेजर कर सकता है? एक सेकंड तक, एक सेकंड तक। अब आप देखिए कि जब धावक दौड़ते हैं 100 मीटर की प्रतिस्पर्धा में, तो उसमें बहुत एक वन बाय टेंथ सेकंड इसमें भी डिफरेंस में गोल्ड या सिल्वर डिसाइड होता है। वो कैसे होगा? उसके लिए अलग से वॉच चाहिए आपको। मान लीजिए आप, आपके पेंसिल आपके हाथ में हो, उसकी लेंथ मेजर करना चाहते हैं। एक एंड जो पेंसिल का है वो जीरो पे रखिए मीटर स्केल के, और दूसरा आपका 12.3 और 12.4 के कहीं दरमियान आ रहा है, कहीं बीच में आ रहा है। लीस्ट काउंट जो मीटर स्केल की होती है वो 0.1 सेंटीमीटर, ये हम लोग ने सबने देखा है। इसका मतलब कि मार्किंग 12.3 और 12.4 के बीच में क्या है ये हम नहीं पता लगा सकते। तो मान लीजिए हमने लेंथ का एस्टिमेट किया कि भाई ये 12.38 आया। अब हम सर्टेन नहीं है या अनसर्टेन है कि भाई लास्ट डिजिट क्या है। यहां हम सर्टेन तो है कि 1, 2 और 3 तो ठीक है, ये जो 8 है इसके, इसको हमने अंदाजा, अंदाजन बताया। तो जितने नंबर ऑफ डिजिट किसी मेजरमेंट में होंगे तो हम सर्टेन हो जाते हैं कि भाई एडिशनल डिजिट अगर इसके साथ है वो अनसर्टेन है, क्योंकि उस नापने वाले इंस्ट्रूमेंट की लिमिटेशन है। अगर हमारे पास ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता जिससे हम नाप सकते 12.38, आप बोलते 12.386, आप बोलते 12.3867, क्यों नहीं कर सकता ये? हमारे पास इंस्ट्रूमेंट हो तो हम कर सकते। तो number of digit in a measurement about which we are certain, मतलब ये 12.3 और 12.4 इसके बारे में तो सर्टेन हो गए, इसके 1 2 3 के बारे में हम सर्टेन हो गए, लेकिन साथ में एक एडिशनल डिजिट है जिसके बारे में हम सर्टेन नहीं, हमने एक अंदाजा लगाया है। हम जानते हैं कि 12.3 और 12.4 के बीच में कहीं ये 12.4 के करीब जा रहा है, लेकिन 12.4 नहीं है। इसको हम सिग्निफिकेंट फिगर कहते हैं। 12.38 इसमें चार सिग्निफिकेंट डिजिट थे जो अभी हमने बात की। इसमें एक है, दो है, एक दशमलव है, डॉट, डेसिमल वैल्यू, इसके बाद आती है 3 और 8। जितने ज्यादा सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे आपके मेजरमेंट में, इसका मतलब यह है कि उतनी ज्यादा एक्यूरेसी होगी आपके मेजरमेंट में। जैसे मैंने अभी आपको जिक्र किया कि 12.38, 12.386, 12.3867 यहां तक पहुंचा दीजिए आप। जितने सिग्निफिकेंट डिजिट्स होंगे, जितने सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे मेजरमेंट में, जैसे मैंने कहा उतनी ज्यादा एक्यूरेसी होगी। और जितने सिग्निफिकेंट डिजिट है ये डिपेंड करता है उस इंस्ट्रूमेंट जिससे आप नाप रहे हैं उसका लीस्ट काउंट क्या है, या लीस्ट काउंट मतलब उसके नीचे वो मेजर नहीं कर सकता।
रेडियस अगर आप रॉड का लें वर्नियर कैलिपर से, हम जानते हैं वर्नियर कैलिपर तो आपको टेन की पावर माइनस फोर मीटर तक एक्यूरेसी देता है, तो आप 0.25 सेंटीमीटर कहें। इसी रॉड के लिए अगर आप एक और इंस्ट्रूमेंट यूज करें माइक्रो मीटर स्क्रू गॉज, तो आपको ये और दे देगा, क्योंकि वो टेन की पावर माइनस फाइव मीटर तक जाता है, 0.254 तक दे देगा। पहले केस में आपके पास दो सिग्निफिकेंट डिजिट है, दो और पांच, लेकिन दूसरे केस में जैसे ही आपने गॉज का यूज किया 254, तीन आपके पास डिजिट आ गए, जो डॉट के बाद है तो तीन सिग्निफिकेंट डिजिट्स आ गए आपको। तो आप क्या कह सकते हैं, आपको यहां मतलब एक लेमैन की तरह भी सोचिए तो 0.25 और 0.254 में कौन सा ज्यादा आपका सिग्निफिकेंट है या ज्यादा प्रिसाइज है? 0.24 तो 0.254 ये ज्यादा प्रिसाइज है। मैथमेटिक्स में सारे नंबर डेफिनेट फिगर्स होते हैं। जो सिग्निफिकेंस अराई हो, निकल के आता है वो तभी आता है कि जब नंबर किसी फिजिकल क्वांटिटी को रिप्रेजेंट कर सक कर रहा होता है जब हमने उसे मेजर किया। क्या रूल्स है कि सिग्निफिकेंट फिगर में कितने नंबर है या फिर सिग्निफिकेंट फिगर कितने हैं, इसके रूल्स क्या होंगे? पहली चीज तो जितने भी नॉन जीरो डिजिट्स है वो सिग्निफिकेंट होंगे। जैसे एग्जांपल अगर मैं आपको समझाऊं तो किसी का मास अगर one two five point six three gram है तो इसमें पांच सिग्निफिकेंट डिजिट हैं आपको, एक दो पांच छह तीन, कितने हो गए? पांच। जितने भी नॉन जीरो डिजिट हैं वो सारे सिग्निफिकेंट होंगे। यहां क्लियर हो गया पहली चीज। दूसरे पे आते हैं, जितने भी जीरोस हैं दो नॉन जीरो डिजिट के बीच में, राइट, जितने भी जीरो हैं, जैसे आप इस एग्जांपल को लीजिए one two five point zero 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 मिल रहा है आप, लेकिन ये नॉन जीरो जो डिजिट्स है इनके बीच में, उनके दरमियान है, तो यहां पर इस जीरो को गिनेंगे आप, एक दो पांच जीरो जीरो चार, कितने हो गए? छह, सिक्स सिग्निफिकेंट डिजिट हो गए। यदि नंबर एक से कम है तो जो जीरो होंगे दाएं हाथ पे, डेसिमल के दाएं हाथ पे, वो तो ठीक है, लेकिन जो नंबर होंगे बाएं हाथ पे, left of the first non zero digit, वो नॉन सिग्निफिकेंट हो जाएंगे। इसको समझाते हैं एग्जांपल से। फिर से समझिएगा कि अगर नंबर एक से कम है तो जो जीरो होंगे आप दाएं हाथ, मतलब डेसिमल के दाएं, डेसिमल के इधर हम दायां कह रहे हैं, डेसिमल के इधर हम बायां कह रहे हैं, तो डेसिमल के दाएं हाथ पे जाएं, लेकिन जो लेफ्ट में है पहले नॉन जीरो डिजिट के, वो नॉट सिग्निफिकेंट रहेंगे। समझिएगा इसको, 0.001507, इसमें ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, ये जो अंडरलाइन किए गए हैं ये सिग्निफिकेंट नहीं है, ये सिग्निफिकेंट नहीं है। यहां पर केवल चार सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, एक, पांच, ये जीरो क्यों आ गया? क्योंकि ये नॉन जीरो नंबर्स के बीच में है।
ये नंबर इस, ये जीरो इसलिए इंक्लूड नहीं किया क्योंकि ये जीरो और वन के बीच में, ये जीरो इसलिए नहीं किया क्योंकि ये लेफ्ट में है। तो इसमें केवल चार सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं आपके। अगला रूल है एक नंबर जिसमें डेसिमल पॉइंट नहीं है, तो जो जीरोस होंगे दाएं हाथ पे लास्ट नॉन जीरो डिजिट के, के बाद वो सिग्निफिकेंट नहीं होंगे। कहने का तात्पर्य यह है 132 मीटर ठीक है, आप कहें मैं इसको सेंटीमीटर में जानना चाहता हूं तो 100 से इसको गुणा कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, 13200 आ जाएगा। ये 13200 सेंटीमीटर हो गया। इसको मिलीमीटर में करते हैं, एक जीरो और बढ़ा देते हैं, ये मिलीमीटर में आ गया है। इन तीनों ही केस में केवल एक, तीन और दो यही सिग्निफिकेंट डिजिट होगा। तीनों ही केस में चाहे मीटर लें, सेंटीमीटर लें या मिलीमीटर लें, तीनों ही केस में केवल तीन ही सिग्निफिकेंट डिजिट है। इसका मतलब कोई चेंज नहीं हुआ, क्योंकि जीरो जो आपके आ रहे हैं वो डेसिमल पॉइंट, जो जीरो डेसिमल पॉइंट के आते हैं वो केवल पोजीशन बताते हैं। लेकिन अगर चेंज करें units, यदि नंबर जीरो हो और नंबर जीरो इंक्रीज हो रहे हो, लेकिन सिग्निफिकेंट डिजिट नहीं चेंज होते हैं। यहां पर जो ट्रेलिंग जीरो है, अगला मैं बता रहा हूं रूल, जो ट्रेलिंग जीरो है किसी भी नंबर में जिसमें डेसिमल पॉइंट हो, डेसिमल पॉइंट हो, वो सिग्निफिकेंट होते हैं। इसका सीधा मतलब ये है कि आपने कहा 7.9 मैंने गिना, फिर मैंने इसको और मैं मान लीजिए मैंने वर्नियर कैलिपर से नापा तो 7.90 आया, फिर मैंने इसको गॉज से किया तो 7.900 आया, तो क्या ये जीरो जीरो की वैल्यू नहीं रहेगी? बिल्कुल रहेगी, बिल्कुल रहेगी। ये जो सात है, ये नौ है, ये जीरो है, ये जीरो है, ये सारे, ये चारों के चारों सिग्निफिकेंट डिजिट है। और जब हम डेसिमल की बात कर रहे हैं दाएं हाथ पे, तो ट्रेलिंग जीरो यानी कि सात नौ के बाद जो जीरो जीरो आ रहा है, इस दोनों में ये भी चार और ये भी चार, ये चारों के चारों सिग्निफिकेंट डिजिट होंगे। और जैसे हमने पहले रूल में देखा, ये और जीरो हम, ये जीरो और ये जीरो हम नहीं लेंगे। अब जो रूल्स देखे हैं उस हिसाब से हम सिग्निफिकेंट फिगर्स या डिजिट जानने की कोशिश करेंगे। 0.003, इसमें कितने सिग्निफिकेंट फिगर है? क्योंकि ये डेसिमल है और डेसिमल में जो भी जीरो पहले आता है उसको तो छोड़ दीजिए, इसको भी छोड़ना पड़ेगा आपको क्योंकि ये जीरो कोई भी नॉन जीरो नंबर के बीच में नहीं है। तो किसमें केवल एक सिग्निफिकेंट डिजिट है, वो है तीन। अगले में रखेंगे zero point one five seven six, one five seven zero gram per centimetre square. इसमें क्योंकि ये पॉइंट ये एक से कम नंबर है तो इसको तो लेंगे नहीं, है ना, इसको छोड़ देंगे। पॉइंट के बाद डेसिमल के बाद एक है, पाँच है, सात है, ये तो है, लेकिन जीरो ट्रेलिंग भी है। ये जैसा आपने लास्ट रूल में डिस्कस किया तो वन फाइव सेवन जीरो ये सारे के सारे आपके सिग्निफिकेंट फिगर आएँगे। Two point six four into दस की घात चौबीस, दस की घात चौबीस को छोड़ दीजिए, टू पॉइंट सिक्स फोर, इसमें सिग्निफिकेंट डिजिट कितने हो गए, दो, छह और चार, तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स हो गए। Seven point five nine zero, ये एग्जांपल हम पहले डिस्कशन में देख चुके हैं, तो सात भी, पांच भी, नौ भी, जीरो, चारों के चारों सिग्निफिकेंट फिगर्स में आएंगे। Six point zero three two, zero जो है वो डेसिमल के बाद है, लेकिन दो नॉन जीरो के बीच में है, तो ये जीरो इंक्लूड होगा, यानी कि छह जीरो तीन चार तीन दो चार आपके सिग्निफिकेंट फिगर्स आ गए। इसमें अगर देखें आप तो मैंने मैंने जैसे बताया टेन की माइनस माइनस फोर, इसको भूल जाइए, इस पे कॉन्सेंट्रेट करिए। तीन जीरो एक दो जीरो को बिल्कुल मान्य रखा जाएगा क्योंकि ये नॉन जीरो के बीच में है, इसका मतलब थ्री जीरो वन टू चार सिग्निफिकेंट फिगर्स है आपके पास। सिग्निफिकेंट फिगर जब हम ऐड करें, सब्ट्रैक्ट करें, मल्टीप्लाई करें और डिवाइड करें, कोई भी फिजिकल या physics से रिलेटेड एक्सपेरिमेंट करेंगे तो उसमें एक एक्सपेरिमेंट या एक मेजरमेंट नहीं होता, उसमें कई सारे मेजरमेंट होते हैं और हर एक मेजरमेंट की कुछ एक्यूरेसी होती है। जैसे पहले भी हमने डिस्कस किया कि जो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है उसके लीस्ट काउंट पे डिपेंड करता है कि कौन सा इसमें नंबर लास्ट में आना है, क्योंकि लीस्ट काउंट से नीचे तो नहीं जा सकते आप। जैसे रेजिस्टेंस, अलग अलग रेजिस्टर्स का अगर हम आ, मीटर से, ओम मीटर से इसको मेजर करें और अलग अलग लीस्ट काउंट से करें तो 5.64 ओम आ 5.67 ओम आ सकता है, 12.345 भी आ सकता है, 0.7 भी आ सकता है। तो टोटल रेजिस्टेंस आप कैसे नापेंगे, इन सबको जोड़ दीजिए। इनको जोड़ने का तरीका 12.345 सबसे ज्यादा सिग्निफिकेंट डिजिट वाला लिख दीजिए, फिर डेसिमल को रखिए बस यहां पर, और इसके आगे वाला नंबर यहां सिक्स सेवन यहां। ऐसे ही पॉइंट सेवन के लिए पॉइंट यहां रखिए, सेवन यहां रखिए। यहां कुछ नहीं मिल रहा है तो जीरो जोड़ दीजिए, यहां कुछ नहीं मिल रहा है जीरो जोड़ दीजिए, यहां भी कुछ नहीं मिल रहा है जीरो जोड़ दीजिए। अब इनको ऐड कर दीजिए, आप देखेंगे ये पांच आएगा, चार सात ग्यारह एक कैरी, ये आपका आएगा सत्रह सात एक कैरी, पांच दो तीन आठ, eighteen point seven one five ohm आ जाएगा। इस तरीके से आएगा। ये आपका मेजरमेंट हुआ। अब क्वेश्चन इसमें आता है, क्या ये सम कुछ ठीक है? क्योंकि ये तो हमने ऐसे मेजर किया है जिसमें हमारे पास केवल तीन ही सिग्निफिकेंट डिजिट है, ये फिगर है। इसका क्या, इसके पास तो ये वाली वैल्यू है नहीं, इसके पास कहां है, सिक्स सेवन के बाद खत्म हो गया है, इसके पास तो थ्री फोर फाइव ही है, है ना। हमारे पास तीसरे डिजिट की जो डेसिमल के बाद आ रहा है उसकी तो इंफॉर्मेशन ही नहीं है, आर थ्री के बारे में बात करें तो इसमें तो हमारे पास एक ही, हमारे पास ना सेकंड डिजिट की ना थर्ड डिजिट की कोई इंफॉर्मेशन ही नहीं है। इसका मतलब जो प्रिसीशन है इस मेजरमेंट में आर थ्री जो हमने आपका ये वाला निकाला आर थ्री की, वो कम है, बाकी दो रजिस्टर सबसे कम इसकी है, फिर इसकी है, सबसे बढ़िया इसकी है। तो जो सम आ रहा है 18.715 जो जोड़ के मैंने दिखाया, इसमें जो सेकंड और थर्ड डिजिट है ये आपके इनसिग्निफिकेंट हो जाएंगे। और आंसर आप कैसे लिखेंगे, इसको आप हटा देंगे क्योंकि आपका लीस्ट जो है उसी के हिसाब से लिखा जाएगा, वही आपका फाइनल होगा। ऐसा नहीं कि आप इसके हिसाब से लिखेंगे। अभी जोड़ा मैंने आपको बताया जीरो जीरो जोड़ दीजिए, आपको लगा कि 18.715 सही आ रहा है, लेकिन यहां थोड़ा सा अलग है मामला, आप 18.7 तक ही लेंगे। तो कोई भी रिजल्ट जिसमें एक से ज्यादा इनसिग्निफिकेंट हो या अनसर्टेन डिजिट हो, उसको आपको राउंड ऑफ करना पड़ेगा ताकि आप करेक्ट सिग्निफिकेंट डिजिट तक आए, उसके ऊपर नहीं जाना है, लीस्ट सिग्निफिकेंट तक आप वहां पर पहुंचाएंगे। तो उसके लिए कुछ रूल समझ लीजिए। यदि सिग्निफिकेंट डिजिट 5 से कम है तो उसका प्रीसीडिंग डिजिट जो होगा, जो बाएं हाथ का है, वो अनचेंज रहेगा। कहने का तात्पर्य यह है कि यहां पर 10.743 है, आप 10.7 तक लेना चाहते हैं, बस ये तीन सिग्निफिकेंट डिजिट लेना चाहते हैं, क्योंकि 7 के बाद 4 आ रहा है जो 4 5 से कम है, तो इसमें कोई भी फेरबदल नहीं होगा, इसको 10.7 ही लिख देंगे क्योंकि 7 ये जो 4 है ये इस पे इफेक्ट नहीं डाल पा रहा। लेकिन यदि इसी केस में हमारे पास एक एग्जांपल हो 10.68, हम इसको 10.6 करना चाहते हैं, केवल 3 सिग्निफिकेंट डिजिट रखना चाहते हैं, और 6 के बाद आप 8 देख रहे हैं जो कि 5 से बड़ा है, ठीक, 8 इज ग्रेटर देन 5, तो आप इस 8 के कारण इस 6 को एक बढ़ा देंगे, यानी 10.68 की जगह 10.7 लिखेंगे। आप खुद ही देखिए 10.68 ज्यादा करीब है 10.7 के, ना कि 10.6 के, तो इसलिए 10.7 करेंगे। यदि आपका जो डिजिट है वो 5 है, तब आप तब भी एक या तो उसको आप इंक्रीज कर सकते हैं या डिक्रीज कर सकते हैं। कहने का मतलब if the digit to be dropped is 5, अब यहां पर देखिए 5 से कम हुआ, 5 से ज्यादा हुआ, ये तो बिल्कुल क्लियर हो गया। लेकिन अगर 5 है तो हम क्या करेंगे कि जो प्रीसीडिंग डिजिट है उसको हम 1 से बढ़ा देंगे यदि वो ऑड हो, और यदि हम इवन हो तो हम अनचेंज रखेंगे। फिर से समझिएगा, 10.45 इसमें ये क्या है, इवन है कि ऑड है? ये इवन है। इवन होगा तो हम इसको छोड़ देंगे, कुछ नहीं करेंगे।
लेकिन जैसे ही 10.55 आया, इसके बाद ये पाँच है, इस पाँच के हिसाब से इसको चेंज करना है, इस पाँच के हिसाब से ये चेंज होगा, इस पाँच के हिसाब से ये चेंज हो रहा है। तो जैसे ही आपने पाँच देखा और इस नंबर को देखा कि ये ऑड है तो आप इस पाँच को छह कर देंगे। एडिशन और सब्ट्रैक्शन में जब भी आप एडिशन सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं दो सिग्निफिकेंट नंबर का, तो कुछ चीजें ध्यान देंगे इसमें। अगर सारे नंबर इंटीजर हैं तो जो सम आएगा वो नॉर्मल तरीके से होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। यदि एडिशन और सब्ट्रैक्शन आप कर रहे हैं और जो फाइनल रिजल्ट आ रहा है उसमें कुछ डेसिमल प्लेसेस आ रही हैं, राइट, कुछ डेसिमल डॉट वाली वैल्यू आ रही है और कोई एक नंबर आ रहा है जिसमें कम सबसे लीस्ट डेसिमल प्लेसेस है, इसको इस तरीके से समझिए कि अगर आपके पास ये आर थ्री है पॉइंट सेवन ओम, इसमें कितने सिग्निफिकेंट डिजिट है? केवल एक, सात। डेसिमल के बाद केवल सात आ रहा है। टोटल कितना हुआ? 18.715। मैंने बताया कि जब इंटीजर ऐड हो रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जैसे डेसिमल में आएंगे तो लीस्ट वाला जो था आर थ्री आपने देखा था पॉइंट सेवन सबसे कम था, बाकी सब इससे ऊपर थे, सबका प्रिसिशन इससे ज्यादा था। लीस्ट प्रिसिशन का लेंगे तो यहां पर आप केवल 18.7 ले लेंगे, 15 को छोड़ देंगे और इस 7 को 1, 7 को हमने 1 क्यों रखा, मतलब 7 को हमने 7 क्यों रखा, 1 था यहां पर, ये 5 से कम है इसलिए इसको 7 रख दिए, 18.7। मान लीजिए ये, ये 5 से ज्यादा होता है या पांच से 5 या 5 से ज्यादा होता तो अभी जो रूल बताए हैं वही आप फॉलो करेंगे। मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन की बात करें, किसी भी मेजरमेंट में जो लास्ट डिजिट है उसको हम अनसर्टेन मानते हैं। मल्टीप्लिकेशन कोई भी नंबर का जिसका लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट है वो भी इनसिग्निफिकेंट होता है, मतलब मतलब का नहीं होता आपको, आप अनसर्टेन नहीं है उसके बारे में। लेकिन जो फाइनल रिजल्ट आएगा उसमें केवल एक ही इनसिग्निफिकेंट डिजिट होना चाहिए। तो यहां पर कुछ चीजें मल्टीप्लिकेशन डिवीजन करेंगे उसमें आपको ध्यान देना है। पहला यह है कि जो मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन जब आप कर रहे हैं तो जो फाइनल रिजल्ट आने वाला है, फाइनल वैल्यू आने वाली है, उसमें एक वो वैल्यू आपको रिटेन करनी है as many significance as there are in the original number. Original number के लीस्ट सिग्निफिकेंट के जितने डिजिट है वो आपको रिटेन करने हैं। एग्जाम्पल से समझिए इसको। मान लीजिए लेंथ और ब्रेड्थ आपने मल्टीप्लाई किया किसी रेक्टेंगुलर प्लेट, ये लेंथ और ब्रेड्थ आपने मल्टीप्लाई किया, लेंथ है आपका 2.613, कितने हो गए, चार इसमें सिग्निफिकेंट डिजिट है। ब्रेड्थ आपने कहा 1.2 है, दो सिग्निफिकेंट डिजिट है। तो कहने का मतलब ये है कि जब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे 2.613 को 1.2 से तो आपका करीब आएगा 3.1356। लेकिन 1.2 इसमें लीस्ट सिग्निफिकेंट नंबर है, इसका मतलब दो ही सिग्निफिकेंट फिगर्स है। तो इसका उत्तर क्या आना चाहिए? इसका उत्तर क्योंकि लीस्ट, जो लीस्ट होगा उसको लेंगे तो 3.1356, इसको आप केवल 3.1 लेंगे। और फिर से मैंने बताया कि क्योंकि 3.1 में 1 लिया क्योंकि ये नंबर 5 से कम है, इसका ध्यान रखें।
एक और एग्जांपल लेते हैं इसका। मास किसी ऑब्जेक्ट का है 3.523, वॉल्यूम है 1.47। जो डेंसिटी आ रही है वो क्या होती है? मास बाय वॉल्यूम। 3.523 को 1.47 से डिवाइड करिए। यहां पर है 1 2 3 4, चार सिग्निफिकेंट डिजिट्स या फिगर यहां पर 3 है, तो कम किसका है 1.47, तो हम इस, हम 3 ही लेंगे। तो इसको मल्टीप्लाई करने पर हम डिवाइड करने पर हमारे पास ये वैल्यू आ रही है। तो हम क्या करेंगे, हमारे पास तो केवल ये 1 2 3 लेने हैं हमें, और ये तीसरा जो है अनसर्टेन है, इसको कैसे हम डिसाइड करेंगे? यहाँ पर 9 है, 5 से बड़ा है तो इसको 3 करेंगे, 2 को 3 करके लिखेंगे, 2.43 लिखेंगे। तो जो डेंसिटी है इसको हमने रिप्रेजेंट किया 3 सिग्निफिकेंट फिगर से, लेकिन जो मेजरमेंट है वॉल्यूम का उसमें 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स। एक और इसका रूल है कि जब दो नंबर इसको हमको मल्टीप्लाई करना है या डिवाइड करना है, और इसमें से आउट ऑफ देम जिसमें मेजरमेंट एक डेफिनेट नंबर है, तो जो इंटीजर और फ्रैक्शन आएंगे वो जो इन इस, इस फिजिकल इक्वेशन में वो आपके इन जनरल डेफिनेट नंबर आएंगे। एक इक्वेशन आपके पास है v square minus v zero square is equal to two A D. इसको आपने v square equal to U square plus two A T नाम से, टू ए एस नाम से देखा है पहले डिस्कशंस में। तो यहां पर जो कोएफिशिएंट टू ही टू है वो 2 है, एग्जैक्टली 2 है, ये तो चेंज नहीं हो रहा ना, कांस्टेंट है। अब इसके पास इनफाइनाइट सिग्निफिकेंट फिगर्स है, 2 को 2.0 लिख दें, 2 को 2.00 लिख दें, एक ही बात है। इसमें हम क्या करेंगे, हम क्योंकि यहां कांस्टेंट वैल्यू हो गई है, स्पेसिफिक वैल्यू है, तो we will not consider the significant figure of the definite number. हम यहां पर सिग्निफिकेंट जो डेफिनेट नंबर है उसका सिग्निफिकेंट फिगर नहीं देखेंगे। फिर से समझाता हूं आपको एक इलस्ट्रेशन लेके। जो डायमीटर है स्फीयर का 4.24 है, आपको उसका सरफेस एरिया निकालना है स्फीयर का करेक्ट नंबर सिग्निफिकेंट फिगर्स के हिसाब से। अब आप जानते हैं कि सरफेस एरिया जो स्फीयर का होता है वो होता है four, four pi R square. इसमें दिया हुआ है आपको 4 डेफिनेट नंबर है, पाई ट्वेंटी टू बाई सेवन, थोड़ा सा इनडेफिनेट है लेकिन 3.14 इसको लेते हैं अमूमन। लेकिन बात हमारी आ रही है डायमीटर की। डायमीटर को 2 से डिवाइड कर दीजिए, रेडियस आ जाएगा, रेडियस को यहां रख दीजिए डी बाई टू यानी कि four point two five four को 2 से डिवाइड करिए, स्क्वायर कर दीजिए। लेकिन जब आप 56.478 ले रहे हैं, जब 50 जिसका उत्तर आएगा 56.478, इस इक्वेशन में 4 और 2 आपके डेफिनेट नंबर है, हम इसको कंसीडर नहीं कर रहे हैं। और जो मेजर है डी का उसका 3 डी का मतलब इसके बारे में बात करें तो उसमें कितने सिग्निफिकेंट डिजिट है, 1 2 3। तो आपको ये 3 जो है, ये 3 सिग्निफिकेंट डिजिट क्योंकि आर पे डिपेंडेंट है, 4 और पाई की यहां पर कोई सार्थकता नहीं है, खासतौर सार्थकता इसलिए नहीं है क्योंकि हम सिग्निफिकेंट डिजिट की बात कर रहे हैं, बाकी तो वैल्यू तो की तो सार्थकता है ही, इसी से तो सब कुछ आया है।
तो अब हम क्या करेंगे इसमें 56.4 ही हमको लेना है, लेकिन 4 कैसे डिसाइड होगा कि 4 आएगा या 5 होगा, ये 7 से डिसाइड होगा। अब देखिए 7 है 5 से बढ़ाए तो इस 4 को 5 कर दीजिए, तो 3, क्योंकि ये 3 है, 4.24 में 1 2 3 है, उत्तर में भी आपके 3 ही आएंगे, 55, 56.5 यानी 5.65, 56.5, 1 2 3, 3 ही आने चाहिए। डायमेंशंस एंड डायमेंशनल फॉर्मूला। कोई भी फिजिकल क्वांटिटी या डिराइव क्वांटिटी, बेसिक या डिराइव, इसको हम एक्सप्रेस करेंगे कॉम्बिनेशन में, साथ हमारे पास फंडामेंटल या बेस क्वांटिटीज होती है। अब अपनी सहूलियत के लिए जो बेस क्वांटिटीज हैं उनको हम लेटर से लिखते हैं, क्योंकि हम नंबर नहीं समझ पाते हैं, हम लेटर आराम से समझ जाते हैं। हम क्या करेंगे, जो मास है उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे एम से, कैपिटल एम कर देते हैं इसको। लेंथ को हम करेंगे कैपिटल एल से, और टाइम जहां आएगा उसको हम करेंगे टी से, क्योंकि यहां पर हम करंट वगैरह की बात करेंगे, मैग्नेटिज्म की बात करेंगे, तो इलेक्ट्रिसिटी या इलेक्ट्रिक करंट को सी लिखता हूं, करंट को हम करेंगे एम्पियर से, ए। तो ये M L T A capital आपको ये हर जगह दिखाई देंगे अब, अब से। तो थर्मोडायनेमिक टेम्परेचर जो सब्सटेंस है उसके अमाउंट पे, और जो ल्यूमिनस इंटेंसिटी है उसको हम डिनोट करेंगे के, थर्मोडायनेमिक टेम्परेचर केल्विन के के से, और बाकी एम ओ एल मोल, ये हम उसका मास और जो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है वो आपका म-, म-, ये हो गया, और सीडी, सीडी आपका ल्यूमिनस इंटेंसिटी होगी, जो कि हमने पहले बात की थी कैंडेला से करते हैं सीडी से, तो जहां जहां ये आएंगे उसको हम करेंगे। तो जो फिजिकल, अ, क्वांटिटी है उनको हम इस पे इन सब एम एल टी के जो, जो हमने अभी यहां पर अपने सहूलियत के लिए बनाया, उनके पावर्स पे बात करेंगे। तो जैसे ही इनकी कुछ पावर आने लगेंगी, इनमें से कुछ चीजें यूज होंगी, कुछ चीजें नहीं यूज होंगी, और उनकी कुछ पावर आने लगेंगी, तो ऐसा जो एक्सप्रेशन बनेगा किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का, उसको हम कहेंगे कि वो उसका डायमेंशनल फॉर्मूला है। डायमेंशन का मतलब है उसका पावर क्या है। जो पावर या एक्सपोनेंट है एमएलटी का, वही डायमेंशन होता है। डायमेंशन का मतलब उसके डायमेंशन की बात हो रही है, उसके पावर की बात हो रही है। तो डायमेंशनल पावर जो फॉर्मूला है किसी, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का, उसको हम रखेंगे स्क्वायर ब्रैकेट में। कैसे रखेंगे? स्क्वायर ब्रैकेट में। जैसे हमने कहा M L T minus one, उसकी पावर माइनस वन कर देते हैं, इसको स्क्वायर ब्रैकेट में रखा। ये आपका एक पूरा डायमेंशनल फॉर्मूला होगा उस फिजिकल यूनिट का। एक एग्जांपल लेंगे, वेलोसिटी क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम। ये हम बिल्कुल क्लियर है इस बारे में। यानी अगर मैं वेलोसिटी को लिखूं तो मैं कुछ स्क्वायर ब्रैकेट में v लिख देता हूं, ये केवल रिप्रेजेंटेशन के लिए। हमारा मेन मतलब ये है कि हमको इसकी डायमेंशन पता करनी है। डिस्प्लेसमेंट लेंथ होता है, डिस्प्लेसमेंट यहां से वहां जाएंगे, लेंथ के बारे में बात करेंगे तो डायमेंशन यहां लेंथ की आएगी, और टाइम मतलब समय, यहां डायमेंशन टाइम का आएगा। तो डायमेंशन ऑफ लेंथ एल, हमने अभी भी इसके लिए एल लिया, डायमेंशन ऑफ टाइम हमने टी लिया। अब एल की पावर वन, टी की पावर वन, कि, किसी, किसी की पावर अगर हम जैसे एक्स लिख रहे हैं तो इसकी पावर मतलब वन ही तो है, तो एल की पावर वन टी की पावर वन चलिए एल की पावर वन तो ठीक हो गई। टी की पावर वन है, नीचे रखने से अच्छा जरा ऊपर ले जाया जाए। कभी भी पावर ऊपर की, नीचे की ऊपर आती है तो माइनस हो जाती है। तो ये तो एल वन रहेगा टी की पावर ऊपर जैसी आई टी की पावर माइनस वन हो गई। तो ये एल की पावर वन टी की पावर माइनस वन। अब इसको संपूर्ण करना है, पूरा करना है एम को क्यों छोड़े? हमको हर एक डायमेंशन को एक ही चीज से रिप्रेजेंट करना है। तो एम तो था ही नहीं, किसी एक्स की पावर जीरो का मतलब क्या होता है? वन। तो एम की पावर जीरो का मतलब भी वन होगा, तो एम की पावर जीरो रखने से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। एल की पावर वन तो हम लिख ही सकते हैं, ये आया, और टी की पावर माइनस वन, ये क्या बन गया आपका? एम की पावर जीरो, एल की पावर वन, टी की पावर माइनस वन। ये होगा आपका डायमेंशनल फॉर्मूला। ये पूरा का पूरा डायमेंशनल फॉर्मूला होगा वेलोसिटी का। अब डायमेंशन की बात करें तो डायमेंशन यहां मास के डायमेंशन है जीरो, लेंथ का डायमेंशन है वन और टाइम का डायमेंशन है माइनस वन। अब आते हैं काइनेटिक एनर्जी के बारे में। काइनेटिक एनर्जी है हाफ एम वी स्क्वायर। इसका मतलब कांस्टेंट को तो हम छोड़ देते हैं, कांस्टेंट का कोई डायमेंशन नहीं होता है, मास का जरूर होता है और वेलोसिटी का भी होता है। इस के को हम स्क्वायर ब्रैकेट इसलिए रख रहे हैं क्योंकि अब हम स्क्वायर ब्रैकेट से बताना चाहते हैं कि हम इसका डायमेंशनल फॉर्मूला निकालेंगे। हाफ को जैसे मैंने कहा एक नंबर है, एक प्रिसाइज नंबर है, तो इसको हम डायमेंशनलेस कहेंगे। अब एक एक से शुरू करते हैं। मास, मास से कैसे आएगा? एम, कैपिटल एम लिख दीजिए। वेलोसिटी अभी अभी हमने निकाली, क्या निकाली थी? एम की पावर जीरो, एल की पावर वन, टी की पावर माइनस वन। लेकिन ये स्क्वायर है, है ना, तो एक्स की पावर टू और उसकी पावर टू क्या होता है? फोर। क्यों? टू इंटू टू हो जाता है। यही यहां पर करेंगे, two, two into zero zero, two into one two और two into minus one minus two. तो ये क्या बन गया? ये एक एम बाहर था, इसको रहने दीजिए। एक एम की पावर जीरो पे आपने टू इंटू जीरो किया तो क्या आया? जीरो आया। इसका मतलब किसी की पावर जीरो तो वन ही होता है, तो इसको हम हटा देते हैं। एल की पावर टू ये यहां लिख देंगे, टी की पावर माइनस वन, टी की पावर माइनस वन को टू से मल्टीप्लाई किया तो two into minus one minus two आ गया। यानी कि एम की पावर वन, एल की पावर टू, टी की पावर माइनस टू, ये इसका डायमेंशन फॉर्मूला बना। और इसके डायमेंशन हैं वन मास के लिए, टू लेंथ के लिए और माइनस टू टाइम, टाइम के लिए। डायमेंशनल एनालिसिस जो तरीका है जिससे हम सॉल्यूशन निकालेंगे बहुत सारे प्रॉब्लम का physics में, और खासतौर से फॉर्मूले की तरफ देखेंगे, उसे हम कहते हैं डायमेंशन एनालिसिस। डायमेंशन एनालिसिस का उपयोग क्या है? पहली चीज तो रिलेशन निकालना है units का। कुछ फिजिकल क्वांटिटी है, दो दो अलग-अलग सिस्टम्स या सिस्टम जो यूनिट के सिस्टम है उसमें अगर आपको निकालना है।
उनके बीच में क्या रिलेशन है। ये ध्यान रखना है कि लेफ्ट हैंड साइड का डायमेंशन राइट हैंड साइड के डायमेंशन से बराबर हो। अगर ये नहीं है, इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है, आपके फॉर्मूला ठीक नहीं बन रहा है। तो अगर डायमेंशनल कंसिस्टेंसी पता करना है कि करनी है किसी इक्वेशन की, तो अलग अलग फिजिकल क्वांटिटी की, तो ये सबसे अच्छा तरीका है। फिर इसके बाद अगर आपको इक्वेशन डिराइव करनी है, तो एक इक्वेशन डिराइव करनी है फिजिकल क्वांटिटी से किसी दूसरे फिजिकल क्वांटिटी के टर्म में, तब भी हम डायमेंशनल एनालिसिस का यूज करते हैं। फिर पहली बात से शुरुआत करता हूं मैं आपके, जैसे अगर हमको रिलेशन निकालना है दो units का या दोनों यूनिट सिस्टम का किसी फिजिकल क्वांटिटी के ताल्लुक से, दो अलग अलग सिस्टम जो यूनिट को नापने के सिस्टम है, तो कैसे करेंगे? एग्जाम्पल के तहत समझिए। यूनिट जो वर्क की है वो एमकेएस सिस्टम में जूल नापी जाती है, मीटर किलोग्राम सेकंड में इसको जूल के हिसाब से नापा जाता है। यही आप सेंटीमीटर वाले सिस्टम में ले जाएंगे तो ये अर्ग के हर नाम से जाना जाता है, ईआरजी। अब आपको एक संबंध बनाना है, एक रिलेशन बनाना है, या उनके बीच में एक रिलेशनशिप स्थापित करना है जूल और अर्ग के बीच में, कैसे होगा? वर्क का डायमेंशनल फॉर्मूला है एम वन, एम की पावर वन, एल की पावर टू, टी की पावर माइनस टू। ये अभी अभी आपने देखा है ना, ये अभी अभी हमने निकाला। अब वर्क मतलब एनर्जी, एनर्जी मतलब वर्क, वर्क मतलब एम की पावर वन, एल स्क्वायर, टी की पावर माइनस टू, यानी कि हम काइनेटिक एनर्जी का निकाल चुके हैं, हमको सीधा लिख सकते हैं। अब जब एम के सिस्टम में एम है तो मास केजी में है। हम इसकी बात जब एम के सिस्टम की बात कर रहे हैं, डायमेंशनल एनालिसिस जब हम कर रहे हैं, तो हम कहते हैं कि हमने एम के सिस्टम लिया। जैसे ही ये सेंटीमीटर में आए, मतलब जैसे ही आप सीजीएस में आएंगे तो हमारा ये ग्राम हो गया, ये सेंटीमीटर हो गया, ये सेकंड हो गया। आप जानते हैं एक केजी कितने ग्राम के बराबर होता है? One KG is equal to one thousand gram, यानी दस की घात तीन ग्राम। तो दस की घात तीन लिख दीजिए इसके आगे और इसको ग्राम में रख कर दीजिए। लेंथ है मीटर में, इसको जरा सेंटीमीटर में चेंज करते हैं। एक मीटर जो होता है वो सौ सेंटीमीटर के बराबर होता है, सौ को हम टेन की पावर टू लिख सकते हैं। तो ये एल बराबर हो जाएगा मीटर में एल दस की घात दो के साथ सेंटीमीटर में। टाइम के बारे में बात करें, क्योंकि यहां भी सेकंड है, यहां भी सेकंड है, अब हमको टेन लिखना है तो कैसे करेंगे? टेन की पावर जीरो लिख देंगे, क्योंकि किसी की भी पावर जीरो जो होती है वन होती है, तो टेन की पावर जीरो लिख सकते हैं। अब इस एम, क्योंकि हमारे पास ये है, इस एम की जगह, क्योंकि हम एमकेएस को आप सीजीएस में चेंज करना चाहते हैं, तो एम की पावर वन, इसकी पावर वन, यानी इस पूरे की पावर वन कर दीजिए आप।
तो टेन की पावर थ्री एम की पावर वन। अब एल स्क्वायर करना है तो इस पूरे की पावर टू कर दीजिए, यानी टेन की पावर टू एल की पावर टू। अगर आपको टी की पावर माइनस टू करना है तो इस पूरे की पावर माइनस टू कर दीजिए। अब देखिए क्यू की पावर वन है, टेन की पावर थ्री रहेगा, एम की पावर वन, ये टू है तो टेन की पावर टू इंटू टू यानी टेन की पावर फोर हो जाएगा, ये एल स्क्वायर तो रहेगा नहीं। टेन की power zero minus two zero into minus two zero ही होता है, तो ये, ये वैसे भी हट जाएगा, टी की पावर माइनस टू आएगा। अब आप एम एल टी को एक साथ ले लीजिए, जो जो कोएफिशिएंट बने उनको एक साथ ले लीजिए, दस की घात तीन, दस की घात चार, टेन की पावर थ्री और टेन की पावर फोर, पावर जो है वो जुड़ते हैं तो तीन और चार जोड़ के साथ हो जाएंगे टेन की पावर सिक्स। एम के सिस्टम से आपने इसको अभी अभी सी जी एस सिस्टम में कन्वर्ट कर दिया है और जो कन्वर्जन वैल्यू आई है वो दस की घात सात आई, दस की घात सात और ये तो M K S unit of work बराबर होता है दस की घात seven C G S unit of work. तो एक जूल कितना हो जाएगा, ये जूल है, है ना, ये जूल है, ये अर्ग है, तो एक जूल होता है दस की घात सेवन अर्ग। कितना आसान हो गया है। आपने एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम के बीच में एक, एक संबंध स्थापित किया, एक रिलेशनशिप बताई कि जब भी हम एक जूल लेंगे और हम उसको कन्वर्ट करना चाहेंगे अर्ग में, तो ये दस की घात सात की वैल्यू आपको यहां पर लानी पड़ेगी। हम वेरीफाई करना चाहते हैं डायमेंशनल कंसिस्टेंसी किसी इक्वेशन की जो अलग-अलग फिजिकल क्वांटिटी से मिलकर बनी है। तो कोई भी इक्वेशन जो रिलेट कर रहा है अलग-अलग फिजिकल क्वांटिटी को, यदि डायमेंशन के टर्म दोनों ही साइड, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में बराबर है, तब हम कहेंगे कि ये इक्वेशन डायमेंशनली कंसिस्टेंट है, डायमेंशनली सही है। सेंट्रीपिटल फोर्स किसी भी ऑब्जेक्ट पे जो लगता है, किसी भी यानी यूनिफॉर्म इस तरीके से लगता है, एक ऐसा फोर्स होता है, एक ऐसा फोर्स होता है, तो सेंट्रीपिटल सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होते हैं। तो सेंट्रीपिटल फोर्स जो है वो F is equal to M V square by R. M mass है, वी वेलोसिटी है, आर आपका रेडियस है। मास को मास में ले लेंगे, वेलोसिटी अभी अभी हम निकाल चुके हैं, आर को हम लेंथ ले लेंगे। तो हम क्या करेंगे, ये मास हो गया एम, ये हो गया आपका एल और ये टी की पावर माइनस टू, ये हमारा left hand, left hand side से आपका आ गया। अब आप देखिए कि जब हम इसको एम फोर्स तो ये हो गया, अब ये जो फोर्स है, ये वाली जो चीज है वो हमारी है M V square by R. हम्म, तो जो लेफ्ट हैंड साइड है इक्वेशन, उसको हम कंसिस्टेंटली चेक, चेक करना चाह रहे हैं। एम, ये एल की पावर वन जो है इसको हम एल की पावर टू बाय एल लिख सकते हैं, क्योंकि जब ये ऊपर जाता है तो पावर घटते हैं, टू माइनस वन हो जाएगा, तो एल एक ही बात है, एल को हम लिख सकते हैं एल स्क्वायर बाय एल। तो एल को लिख सकते हैं L square by L, T को ऐसे रहने दीजिए, इसको एक साथ कर लीजिए, एल स्क्वायर और टी स्क्वायर को एक साथ कर दीजिए, ये बेसिकली एम एल की पावर वन और टी की पावर माइनस टू ही तो आ रहा है, ये दोनों तो सेम ही है। हमने केवल क्या किया, एल को हमने एल स्क्वायर बाय लिख दिया क्योंकि वो एल के बराबर ही। लेकिन इससे हमें फायदा क्या हुआ है, ये मास हो गया, ये आपकी वेलोसिटी हो गई जिसका स्क्वायर है एल टी माइनस वन, ये वेलोसिटी होती है, इसका स्क्वायर एल की पावर स्क्वायर टी की पावर माइनस टू, और ये आपका हो गया आर यानी कि length M V square by R. इसका मतलब ये है कि यहाँ से चले ये निकाल लिया, इसका मतलब डायमेंशन जो लेफ्ट हैंड साइड का है राइट हैंड साइड इसके बराबर है, ये डायमेंशनली करेक्ट है, जो फॉर्मूला था डायमेंशनली करेक्ट है। तो ये जी इक्वेशन में कांस्टेंट है वो डायमेंशनलेस होते हैं, तो हम उसको वेरीफाई नहीं कर सकते, डायमेंशन एनालिसिस से नहीं कर पाएंगे। एक तीसरा फायदा इसका डायमेंशन एनालिसिस का ये था कि हमको अगर इक्वेशन निकालनी है किसी फिजिकल क्वांटिटी की, किसके टर्म्स में, किसी और फिजिकल क्वांटिटी के टर्म्स में निकालना है तो कैसे करेंगे। हमको निकालना है expression periodic time simple pendulum का। जो पीरियोडिक टाइम है किसी सिंपल पेंडुलम का वो डिपेंड करता है उसके लेंथ, पेंडुलम की लेंथ क्या है, ये पेंडुलम है, इसकी लेंथ क्या है, मास क्या है इसका, बॉब का, इस बॉब का मास क्या है, और इसमें ग्रेविटेशनल पुल क्या लग रहा है। तो इसका मास हो गया, ये लेंथ हो गई और आपका ये जी हो गया। तो पीरियोडिक टाइम टी ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है m to the power a, directly proportional है L to the power b, directly proportional है g to the power c. हमें नहीं पता ए बी सी क्या है, हमने ये बता दिया कि भाई हम जानते हैं पीरियोडिक टाइम एल पे डिपेंड करता है, एल की पावर बी कर दिया, मास पे डिपेंड करता है एम की पावर ए कर दिया, और जी पे डिपेंड करता है तो जी की पावर सी कर दिया। इसका सीधा मतलब है कि टाइम जो है वो पूरी तरह डिपेंड करता है एम की पावर ए इंटू एल की पावर जी, जी की पावर सी, ये इसको तीनों को मिला के लिख दिया। अब प्रोपोर्शनलिटी साइन जब भी हटाते हैं, इज इक्वल टू करते हैं, तो हमें यहाँ पर कांस्टेंट लगाना पड़ता है। कांस्टेंट लगा दिया, कांस्टेंट जो है वो कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी है, डायमेंशनलेस होता है तो इसके बारे में हम वरी नहीं करेंगे। हमारा ए और बी और सी ये रियल नंबर है आर। जब हम डायमेंशनल फॉर्मूला बनाते हैं तो जो दोनों साइड है वो आपके बराबर होने चाहिए। इसका मतलब ये है कि m की पावर जीरो, l की पावर जीरो, t की पावर माइनस वन, ये कहां से आया? ये आया टाइम से। टाइम क्या है? टाइम में केवल t की पावर वन रहेगी तो m की पावर जीरो रहेगी, l की पावर जीरो रहेगी, क्योंकि m और l तो है नहीं, इसमें टाइम ही है, टाइम की पावर वन, टेन, टाइम की पावर वन। अब आप देखिएगा किस तरीके से हम ये a और b और c निकाल लेते हैं। हमने कहा कि ये m इसकी पावर a है, हमने कहा l की पावर b है, और ये जो तीसरा था उसकी पावर c है। तीसरा क्या था? आपकी ग्रेविटी थी। ग्रेविटी इज एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन का होता है, अभी अभी हमने पिछले डिस्कशन में लिखा निकाला, m की पावर जीरो, l की पावर वन, t की पावर माइनस टू।
इसको ए ए को वन से गुणा कर दीजिए ए आएगा बी को वन से गुणा कर दीजिए बी आएगा टू सी को ज़ीरो से करेंगे तो ज़ीरो आएगा सी को वन से करेंगे तो सी आएगा, और सी को माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू आएगा माइनस टू सी आएगा। पावर हमेशा जुड़ जाते हैं सेम अगर आपका बेस है तो। तो एम और एम को लीजिए ए और ज़ीरो को जोड़िए एम की पावर ए एल और एल को लीजिए बी और सी को जोड़ दीजिए एल की पावर बी प्लस सी अब टी यहाँ पर है नहीं कहीं भी टी की पावर माइनस टू सी है तो टू सी बस लिख दीजिए। अब हम जब कंपेयर करेंगे तो ये इनकी डायमेंशन सेम होनी चाहिए। डायमेंशन क्या होता है? पावर होता है। तो ज़ीरो ए के बराबर है तो ए ज़ीरो आ गया। Zero B plus C zero के बराबर है और माइनस टू सी आपका वन के बराबर है। तो minus two C equal to one यानी कि सी कितना हो जाएगा? माइनस हाफ़। इसी माइनस हाफ़ को यहाँ रख दीजिए तो बी कितना आ जाएगा? हाफ़। ए बी सी आपको तीनों मिल गया। और अब इसको हम लिख सकते हैं time is proportional to K constant हमने लिया था। एम की पावर ज़ीरो आई एल की पावर हाफ़ आई जी की पावर माइनस हाफ़ आई। तो हम कैसे लिख सकते हैं के एम को हटा दीजिए, ये वन, ये किसी की पावर ज़ीरो वन होती है। एल को हाफ़ है यानी कि रूट एल है। जी की पावर माइनस हाफ़ है यानी कि अंडर रूट जी डिनोमिनेटर में आएगा। तो ये दोनों को एक बार अंडर रूट कर दीजिए, ये हटा दीजिए, under root L by G. इसको हम आराम से एक्सपेरिमेंटली निकाल सकते हैं, एस्टिमेशन से निकाल सकते हैं, जो कि वैल्यू टू पाई आती है, ये लोगों ने कर रखा है, टू पाई आ जाएगी। आप देखिए, आपने अभी अभी फॉर्मूला निकाल लिया पीरियोडिक टाइम सिंपल पेंडुलम का, कितना आसान हो गया। एक डायमेंशन एनालिसिस से आपने प्रॉपर फॉर्मूला निकाल लिया। लिमिटेशन क्या है डायमेंशनल एनालिसिस की? अब इसकी लिमिटेशन भी है। किसी भी डायमेंशनल फॉर्मूला में जिसमें एम एल टी होता है तो हमारे पास तीन इक्वेशन बनती है। जैसे अभी अभी आपने देखा ए बी सी के तीन इक्वेशन बनी। जब हम इक्वेट करते हैं एम एल टी के, तो अगर कोई भी चीज तीन से ज्यादा हो तो आप उसकी, उसका रिलेशन या बाकी चीजें जो जो हमने बात की वो नहीं निकाल पाएंगे, क्योंकि इसमें हमारे पास एम एल टी ही आ रहा है। जो इंफॉर्मेशन है डायमेंशनलेस कांस्टेंट की वो हम नहीं निकाल सकते। अभी अभी आपने देखा कि जब हमने टाइम निकाला तो हमारे पास is equal to K under root L G, हम इसके लिए बड़े कॉन्फिडेंट थे, इसके लिए हमने बड़े confidently under root L by G निकाला। इस के के बारे में हम बिल्कुल श्योर नहीं थे, मैंने कहा ये एक्सपेरिमेंटली निकाला गया है। तो ये के के कहां से आएगा, ये हम एक्सपेरिमेंट से निकाल सकते हैं। डायमेंशन एनालिसिस से हम इस के के बारे में कुछ नहीं पता कर सकते। डायमेंशन एनालिसिस हम कहां यूज नहीं कर सकते, जिसमें ट्रिग्नोमेट्री, एक्सपोनेंशियल या लॉगरिथमिक फंक्शन हो, वहां पर हम इसका उपयोग नहीं कर सकते, क्योंकि ये जो फंक्शन होते हैं इसमें डायमेंशन नहीं होती है, डायमेंशन लेस होते हैं। जैसे अगर साइन ओमेगा टी लीजिए, ई की पावर माइनस के एक्स लीजिए, ये फंक्शन है ओमेगा टी का, ये फंक्शन है माइनस के एक्स का या के एक्स का ले लीजिए, ये डायमेंशन लेस क्वांटिटी है। ई का क्या बोलेंगे, साइन का कोई डायमेंशन नहीं होता है, वहां इसका उपयोग नहीं कर पाएंगे।
डायमेंशनलेस, अगर कांस्टेंट जो प्रोपोर्शनैलिटी का आ रहा है वो डायमेंशनलेस ना हो तब इस मेथड का उपयोग कैसे करेंगे। एक एग्जांपल देता हूँ। एफ आया आपका G M one M two by R square, इसमें जी प्रॉपर एक यूनिट है, ग्रेविटेशनल एक कांस्टेंट वैल्यू है, लेकिन इसका एक डायमेंशन है N newton metre square के बाय के जी स्क्वायर। इसको आप डायमेंशन एनालिसिस से नहीं निकाल पाएँगे। यदि वेलोसिटी लाइट की, इसको हम यूनिट ऑफ वेलोसिटी और ईयर के हिसाब से ले, अगर हम यूनिट ऑफ टाइम ले तो आपको यूनिट डिस्टेंस का निकालना है। वेलोसिटी आपको दी हुई है तीन इंटू दस की घात आठ मीटर पर सेकंड, यानी three into ten to the power eight. Distance होता है velocity into time, speed is equal to distance by time, उससे ये हमारे पास रिलेशनशिप है। डिस्टेंस की यूनिट क्या होगी? वेलोसिटी की यूनिट ले लीजिए, टाइम की यूनिट ले लीजिए। यूनिट वेलोसिटी की, क्योंकि यहाँ पर तीन, three into ten to the power eight दिया है, ये मीटर पर, मीटर पर सेकंड को एम एस माइनस वन कर दिया। यूनिट ऑफ टाइम एक ईयर कहा गया है, एक ईयर को हम, क्योंकि ये सेकंड में है तो इसको सेकंड में बदलना पड़ेगा। एक साल में three sixty five, three sixty five एक बटे चौथाई डे होता है, यानी three sixty five point two five days होते हैं। एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं और एक, अ, चौबीस घंटों में एक घंटे में छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास वैल्यू आएगी। हमारा मकसद इसके वैल्यू से नहीं है, हमारा मकसद ये है, ये है एम एस माइनस वन यानी कि मीटर पर सेकंड, ये है सेकंड। हमने केवल डायमेंशन वो उसके, अ, यूनिट लिए हैं, बाकी ये मल्टीप्लाई करके ये तो खैर आ जाएगा। अब देखिएगा कि मैं जब इसको इस तरीके से लिखूँगा, एस एस कैंसिल हो जाएगा, केवल मीटर आएगा। इसका मतलब सीधा है कि जो यूनिट है डिस्टेंस की, इसको हम लाइट ईयर कहते हैं और ये मीटर में आएगा। एक नया सिस्टम जिसमें यूनिट लेंथ की, मास की और टाइम की, जिसको इस तरीके से चूज किया गया कि लेंथ को आप टेन सेंटीमीटर कहेंगे, मास को आप दस ग्राम कहेंगे और टाइम को आप पॉइंट वन सेकेंड कहेंगे। इस नए यूनिट में के तत्वाधान में या नए यूनिट जो फोर्स है न्यूटन में, वो किस तरीके से होगा, आपने ये सब चीजें नहीं ला दी है। What will be the new unit of force in newton, newton में ही बताना है फोर्स की यूनिट इस नए सिस्टम में। तो पहले फोर्स को लिखते हैं। फोर्स हम जानते हैं, पहले भी हम देख चुके हैं, एम की पावर वन, एल की पावर वन, टी की पावर माइनस टू। अब एम की जगह आप टेन सेंटीमीटर लिखिए, यानी एम की मास, सॉरी ये मास ग्राम है, दस ग्राम लिख दीजिए, दस ग्राम की पावर वन।
आपके पास लेंथ है टेन सेंटीमीटर, तो टेन की पावर वन, हमने केवल एल की जगह टेन सेंटीमीटर लिख दिया। टाइम क्या पॉइंट वन सेकंड है तो पॉइंट वन सेकंड लिख दीजिए। अब आप क्या करेंगे, इस केजी को, क्योंकि आपको लेना है ये न्यूटन में, और न्यूटन में करना है तो एमके सिस्टम में लाना पड़ेगा। इस ग्राम को आप चेंज करिए पहले आप केजी में, तो ग्राम का केजी क्या होता है, एक केजी में एक हजार ग्राम होते हैं। तो जैसे ही आप इसको दस को एक हजार से डिवाइड करेंगे, टेन की पावर माइनस टू आएगा ये। इसी तरीके से सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करिए, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, डिवाइड करिए इसको सौ से, वन बाई टेन यानी कि टेन की power minus one. Point one second आया है आपका, इसकी पावर माइनस टू है, राइट। और पॉइंट वन सेकेंड को आप जब, क्योंकि इसमें चेंज करने की आवश्यकता नहीं है, सीधा आप एस की पावर माइनस टू करिए और यहां पर आपकी जो वैल्यू आएगी पॉइंट वन सेवन, इसका स्क्वायर माइनस टू में कर दीजिए, ये आपका आ जाएगा। अब जब इन सबको जोड़ेंगे, केजी मीटर और सेकंड स्क्वायर, इसको तो अलग कर दीजिए, केजी की पावर केजी वन हो गया, मास की पावर वन मास हो गया, एस की पावर माइनस टू ये हो गया। और आप दस की घात माइनस दो माइनस वन और दो minus two plus minus one plus minus plus two कर दीजिए, ये माइनस थ्री प्लस टू आएगा यानी कि माइनस वन, दस की घात माइनस वन यानी वन बाय टेन यानी पॉइंट वन न्यूटन, क्योंकि ये तो न्यूटन के बराबर है। इस तरीके से आएगा। जब एक मेटॉलिक रॉड जिससे हीट आ रही है, इसमें एक थर्मल स्टेडी स्टेट है और जो हीट पास हो रही है किसी टी टाइम में, उसको हम बता रहे हैं Q equal to K into A T one minus T two into small T by L. इसमें एक एक चीज को देखते हैं। के जो है ये थर्मल कंडक्टिविटी उस मटेरियल की है जो रॉड के बारे में बात हो रही है। ए एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है। टी वन और टी टू आपका टेम्परेचर है, हॉट गर्म और ठंडे एंड का, और जो टी है वो टाइम है, कैपिटल एल आपको लेंथ दिख रहा है। इसका डायमेंशनल फॉर्मूला निकालना है। कैसे निकालेंगे? पहली चीज तो हमको के का निकालना है, तो के को यहां रखिए, बाकी सबको एक साइड पे ले जाइए, तो एल ऊपर आ जाएगा, बाकी ये सब चीजें नीचे आ जाएगी, तो क्यू इंटू एल बाई ये। अब हम जानते हैं एक एक को लेंगे, हीट क्यू एनर्जी होती है, एनर्जी वर्क, तो एम की पावर वन, एल की पावर टू, टी की पावर माइनस टू, ये हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं। लेंथ होता है एल, एल की पावर वन, एरिया है क्योंकि मीटर स्क्वायर में आता है या फिर स्क्वायर यूनिट में आता है डिस्टेंस के, तो L square. Difference in temperature अगर आप 20 डिग्री सेंटीग्रेड या केल्विन को आप माइनस करें 10 केल्विन से तो क्या आएगा, 10 केल्विन तो आएगा, तो केल्विन ही रहेगा, तो इसका मतलब के की पावर वन। टाइम है आपका टी, टी की पावर वन। ये सारी चीजें इस फॉर्मूले में रख दीजिए। जैसे आप रखेंगे मास तो एक ही रहेगा, L square by L square और ये एक एल वन, तो ये इन दोनों को जोड़िए, टू प्लस वन थ्री, नीचे दो है माइनस कर दीजिए, आपका थ्री माइनस ऊपर तीन आया, नीचे दो है, थ्री माइनस टू वन आएगा। तो एल की पावर क्या होगी, एल एल हटा देता हूँ, एक। टी को देखते हैं, टी की पावर माइनस टू और टी की पावर माइनस वन, तो टी की पावर माइनस टू ऊपर है, टी की पावर वन नीचे है। जब ये ऊपर जाएगा तो माइनस बनेगा, तो टी की power minus two into T की power minus one, minus two minus one जुड़ जाएगा, माइनस थ्री आएगा, टी की पावर माइनस थ्री। ऐसी के पे आइए, के और भी नहीं है, केवल केवल एक के की पावर वन नीचे है, जब ये ऊपर आएगा के की पावर माइनस वन हो जाएगा। तो अल्टीमेटली एम की पावर वाई माइनस एम की पावर वन, एल की पावर वन, टी की पावर माइनस थ्री, के की पावर माइनस वन, कितने आसानी से आपने इस कोएफिशिएंट की डायमेंशन निकाल ली, डायमेंशन फॉर्मूला निकाल लिया। आपको डायमेंशन फॉर्मूला निकालना है इन फिजिकल क्वांटिटी का, electric charge Q, potential difference V, capacitance C, resistance R. अब ये जो फॉर्मूला है वो कुछ इस तरीके से है, Q equal to I T, जो आप पोटेंशियल डिफरेंस आप बताना चाह रहे हैं उसमें कुछ वर्क वगैरह भी आएगा, वी आई टी. क्यू है सी वी के बराबर, V equal to I R. इसमें आई जो देख रहे हैं वो इलेक्ट्रिक करंट है, टी आपका टाइम रिप्रेजेंट कर रहा है और W वर्क डन एनर्जी है। तो Q equal to I T, I सीधा एम्पियर लिखिए, टाइम टी लिखिए, बाकी दोनों को जीरो कर दीजिए, एम की पावर जीरो, एल की पावर जीरो, ए की पावर वन क्योंकि एम्पियर है एक ही है, टाइम भी एक ही है, टी की पावर वन, तो ए की पावर वन टी की पावर वन, इसको सीधा हम M zero L zero A की पावर वन टी की पावर वन ऐसे लिख देंगे। ये डायमेंशन इसका फॉर्मूला होगा। उसके बाद हम आते हैं अगले वाले पे, W equal to V I T. तो वी कैसे निकालेंगे, W बाय I T, इसको नीचे ले आइए। अभी अपनी अभी अभी आपने I T देखा, उसको यहाँ रख दीजिए। वी वर्क, ये हमने एनर्जी का निकाला था, एम की पावर वन, एल की पावर टू, टी की पावर माइनस टू। एम ऐसे रख दीजिए, एम कहीं भी नहीं है यहाँ रख दीजिए, एल स्क्वायर भी कहीं नहीं है तो एल स्क्वायर रख दीजिए, टी की पावर माइनस टू, टी की और नीचे टी की पावर वन है, ये ऊपर जाएगा तो माइनस वन बनेगा, माइनस टू और माइनस वन जुड़ के माइनस थ्री हो जाएगा। ए नीचे है, ए की पावर वन है, ऊपर आएगा ए की पावर माइनस वन बन जाएगा। अब Q equal to C V, यानी कि आपको अगर C का निकालना है तो Q by V, Q आपने I T देखा, V की जगह W by I T रखिए, इसमें केवल अब अगर आप देखें तो I T I T ऊपर चला जाएगा, I T I T multiply करके आई स्क्वायर टी स्क्वायर बन जाएगा। आई का है ए स्क्वायर, टी का है टी स्क्वायर, वर्क की जगह M L square T minus two करिए, इनको सॉल्व करिए, ये आ जाएगा। V equal to I R है, आर निकालना है, V by I हो जाएगा, V की जगह आप W by I T देखिए, आई नीचे आएगा और I T नीचे जाएगा तो आई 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 स्क्वायर हो जाएगा, टी बनेगा। आर निकालना है, वर्क की जगह आप ये एनर्जी का रखिए, ये एम्पियर है ए स्क्वायर, ये टी है टी की पावर वन, इसको एम रख दीजिए, एल स्क्वायर नहीं है तो एल स्क्वायर आ जाएगा, ए स्क्वायर ए की पावर टू है नीचे तो ऊपर की जगह टी की पावर माइनस टू बन जाएगा, ये वन ऊपर जाएगा माइनस वन तो टी की पावर माइनस, ये आपका आर का आ जाएगा।
वेलोसिटी, टाइम और फोर्स, इनको बेस क्वांटिटी लेना है और आपको डायमेंशनल फॉर्मूला लिखा निकालना है मास का, क्योंकि हमारे पास जो सिंबल है फोर्स, एफ फोर्स के लिए, टी टाइम के लिए, वी वेलोसिटी के लिए। तो फोर्स होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, ये लॉ है न्यूटन साहब का। वेलोसिटी की जगह, एक्सेलरेशन की जगह आप वेलोसिटी बाय टाइम लिख दीजिए, वेलोसिटी बाय टाइम। तो अगर आपको मास निकालना हो तो क्या करेंगे, टाइम को ऊपर ले जाइए, टाइम वेलोसिटी के नीचे, force into time by velocity. Force की पावर वन है, टी की पावर वन है और वी की पावर वन है। टी की पावर वन रखिए, वी की पावर वन को ऊपर जाएंगे तो वी की पावर माइनस वन, क्योंकि इन्होंने कहा है इनको वेलोसिटी, टाइम और फोर्स बेस क्वांटिटी चाहिए, तो टाइम, वेलोसिटी, फोर्स के हिसाब से ये, ये बनेगा। बाकी फोर्स की जगह मतलब वो चीज मत रख दीजिएगा, वेलोसिटी की जगह वो मत चीज रख दीजिएगा जो अभी तक हम पढ़ते आए, क्योंकि इन्होंने कहा है कि फोर्स और वेलोसिटी के टर्म में निकालेंगे। जो हीट प्रोड्यूस हो रही है एक करंट कैरिंग वायर में, वो डिपेंड करती है आई पे, करंट पे, रेजिस्टेंस पे और टाइम पे जिसमें करंट पास हो रहा है। इन फैक्ट को ध्यान में रखते हुए आपको फॉर्मूला निकालना है हीट एनर्जी का। किसका निकालना है? हीट एनर्जी का। हीट एनर्जी प्रोपोर्शनल है, इन्होंने सवाल में दिया हुआ है, हीट एनर्जी प्रोपोर्शनल है करंट, इसकी पावर आई ए कर देते हैं, आर रेजिस्टेंस की पावर बी कर देते हैं, टी टाइम दिया हुआ है, टी की पावर सी कर देते हैं। इस प्रोपोर्शनलिटी साइन को हटाएंगे, के लगाएंगे, यहां पर प्रोपोर्शनलिटी का हमारा कांस्टेंट होता है, आई की पावर ए, आर की पावर बी, टी की पावर सी। ए और बी सी इसमें ये रियल नंबर को बिलोंग कर रहे हैं, यानी कि हाफ भी आ सकता है, पॉइंट फाइव भी आ सकता है। कि अगर मैंने पहले आर को कुछ और कहा हो तो इसको आप समझ लीजिए कि रियल नंबर होते हैं। के जो है वो डायमेंशनल कांस्टेंट है, इसको हम छोड़ देंगे, इसको छोड़ देंगे। अब डायमेंशनल फॉर्मूला बनाना है आपको। आप हीट जानते हैं, एनर्जी, एनर्जी है, एनर्जी आप एम की power one, L square, T की पावर माइनस टू कई बार निकाल चुके हैं पहले। अब एक, अब क्या काम करेंगे, अब एक काम करेंगे, आई होता है एम्पियर, ए की पावर ए, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस भी हम निकाल चुके हैं अभी अभी पिछले सवाल में, तो ये पूरा रख देंगे और पावर बी कर देंगे। टाइम तो टी है, टी की पावर सी कर देंगे। अब क्या करेंगे, ये ए की पावर ए हो गया, यहां पर आपके पास ए की power minus two into B है, तो ये ए माइनस टू बी हो जाएगा, ए की पावर एम को देखिए, एम और कहीं नहीं है तो एम की power one into B is M की पावर बी। एल स्क्वायर भी कहीं नहीं है तो टू, टू बी, एल की पावर टू बी। टी देखिए, टी की पावर माइनस थ्री बी और यहां पर सी बी है तो सी माइनस थ्री बी, ठीक है, तीनों सबकी आ गई। अब A minus two B equal to, यहां ए की पावर जीरो है, है नहीं ना, ए यहां पर नहीं है, तो ए माइनस टू बी आप जीरो, जीरो के बराबर रखेंगे। एम की पावर बी और एम की पावर वन, या तो बी मतलब वन हो गया, एल की पावर टू बी और एल की पावर टू यानी कि टू और टू बी बराबर हो गए। यहाँ पर टी की पावर माइनस टू है, यहाँ टी की power c minus three b है, तो सी माइनस थ्री बी को माइनस टू के बराबर कर दीजिए, आपके पास ये इक्वेशन बन जाएगी चारों। इसमें ए बी सी को सॉल्व करिए, ए दो आएगा, सी वन आएगा। इसको आप पुराने जो अभी अभी आपने लिया उसमें रख दीजिए, H equal to K I square R T. Experimentally अगर इसको जांचेंगे तो के आपका वन आता है, आपका हीट हो गया इस ताल्लुक से, इस क्वेश्चन के हिसाब से I square R into T. कुछ फिजिकल क्वांटिटी, उनके एसआई Units और डायमेंशनल फॉर्मूला हम रिवाइज कर लेते हैं। डिस्टेंस डी सीधा आप यहाँ पर, क्योंकि डिस्टेंस लेंथ में होता है, एल की पावर वन आएगी, बाकी तीनों जीरो है। एसआई यूनिट इसकी मीटर है। मास की बात करें तो मास की पावर वन आएगी और बाकी जीरो रखेंगे, केजी में इसको नापते हैं एसआई यूनिट। टाइम की बात करें तो केवल टाइम पे वन रखिए, बाकी दोनों जीरो कर दीजिए, उनका डिमेंशन जीरो कर दीजिए। सेकंड में plane angle arc by radius, जो थीटा होता है आर्क बाय रेडियस, ये डायमेंशन लेस रेडियन में आता है। सॉलिड एंगल की बात करें जिसको स्टेरेडियन कहते हैं, ये भी डायमेंशन लेस है, area by radius square. Area की बात करें तो लेंथ इंटू ब्रेथ, बाकी भी देख सकते हैं, जैसे अगर आप स्क्वायर का एरिया लेते हैं तो लेंथ इंटू लेंथ, तो यहाँ पर बस एल स्क्वायर कर दीजिए, बाकी तीनों जरूर रहेगी, मीटर स्क्वायर में नापते हैं इसको। वॉल्यूम तीन इसमें डायमेंशन होते हैं, लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट, तीनों ही डिस्टेंस होते हैं तो एल क्यूब आ जाएगा, मीटर क्यूब पे नापेंगे। डेंसिटी की बात करेंगे तो मास बाय वॉल्यूम, यानी कि एम मास के लिए हो गया वॉल्यूम एल क्यूब, मास और अभी अभी अपने वॉल्यूम देखा इसीलिए, तो मास एक रहेगा, एल क्योंकि नीचे आता है, ऊपर जाएगा तो माइनस थ्री हो जाएगा, टाइम इसमें नहीं होता है, केजी पर मीटर क्यूब या KG metre cube, metre to the power minus three. Speed by velocity, distance या स्पीड या वेलोसिटी कह सकते हैं, तो स्पीड और वेलोसिटी दोनों की ही डिस्टेंस बाय टाइम है, इसमें क्योंकि डिस्टेंस ऊपर आ रहा है, टाइम नीचे आ रहा है, तो एल बाई टी यानी कि एल टी की power minus one, M S की पावर माइनस वन। एक्सेलरेशन की बात करें तो change in velocity by time, L की पावर वन, टी की power minus two, metre per second square में नापते हैं इसको। फोर्स है मास इंटू एक्सेलरेशन, यानी कि KG metre per second square, newton इसको कहते हैं। एम और एल इसमें एक एक होता है, टी की पावर माइनस टू होती है। Work, energy, kinetic energy, potential energy, ये सारी इसमें आती है। फोर्स इंटू डिस्टेंस बात करेंगे, फोर्स और अभी हमने देखा डिस्टेंस एल और जोड़ दीजिए इसमें, मतलब एल का, का जो पावर वन है इसको टू कर दीजिए, आपका जूल में नापा जाता है ऐसा Units में। पावर है work by time, M L square T minus three, joule per second watt में नापा जाता है। एनर्जी इसमें जैसे मैंने बताया आपको काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, चाहे हीट एनर्जी, ये सब वर्क के रिस्पेक्ट में नापी जाती है, तो बिल्कुल सेम यही चीज़ आ जाएगी यहाँ पर, जूल में नापी जाती है ये। मोमेंटम होता है mass into velocity, M L T की power minus one, K G metre per second में इसको नापा जाता है। प्रेशर होता है फोर्स अपॉन एरिया, तो फोर्स अभी अभी हमने देखा एरिया एल स्क्वायर नीचे आ जाएगा, तो एम की पावर वन, एल की पावर माइनस वन, टी की पावर माइनस टू, यानी newton per metre square pascal में नापी जाती है प्रेशर।
पीरियोडिक टाइम टाइम केवल टी को वन कर दीजिए second. Frequency one by periodic time, हमेशा फ्रीक्वेंसी होती है वन बाय टाइम, यानी कि number of oscillation per second. तो केवल टी की पावर माइनस वन होगा क्योंकि वन बाय टी नीचे आ रहा है, सेकंड इनवर्स या इसको हर्ट्ज के नाम से जाना जाता है। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट थीटा रेडियन में नापा जाता है, आर्क बाय रेडियस होता है, इसमें डायमेंशनलेस क्वांटिटी है ये। Angular velocity angular displacement by time, इसमें केवल टाइम नीचे आ रहा है। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट तो यहाँ से थीटा हमने देख ही लिया कि इसमें डायमेंशन नहीं है, तो रेडियन पर सेकंड केवल टी की पावर माइनस वन आएगा इसमें। इसी तरीके से आप एंगुलर एक्सेलरेशन रहेंगे तो एंगुलर वेलोसिटी बाय टाइम, यानी कि केवल टी की power minus two radian per second square आता है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है मास इंटू डिस्टेंस स्क्वायर, तो मास एक आ गया, एल स्क्वायर हो गया, बाकी टी को जीरो कर दीजिए, KG per metre square, KG metre square से नापा जाता है। टॉर्क होता है फोर्स और साथ में परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो फोर्स लीजिए साथ में डिस्टेंस एक जो और जोड़ दीजिए एल को, एंड न्यूटन मीटर में आएगा। इंपल्स क्या होगा फोर्स का, फोर्स इंटू टाइम, यानी कि एम एल की पावर वन और टी की power minus two newton per second में नापा जाता है। सरफेस टेंशन होता है फोर्स बाय डिस्टेंस, एम की पावर वन, एल की पावर जीरो, टी की power minus two, newton per metre ऐसा यूनिट है इसकी। स्पेसिफिक हीट, हीट एनर्जी और डिवाइड होता है ये मास और टेम्परेचर से, तो आप यहाँ पर हीट एनर्जी, एनर्जी को लीजिए, नीचे मास लगाइए, टेम्परेचर लगाइए, तो के माइनस वन आ रहा है, बाकी मास तो है ही है, मास मास कैंसिल होता है इससे, इसलिए मास जीरो हो जाता है, बाकी एल की पावर टू, टी की power minus two, joule per, per K G per kelvin से नापा जाता है। थर्मल कंडक्टिविटी है heat energy, thickness, area divided by area, temperature, time, M की पावर वन, एल की पावर वन, टी की पावर माइनस थ्री, के की पावर माइनस वन, यानी कि joule per metre per second per kelvin. Current ampere में ए की पावर वन आएगा यहाँ पर एम्पियर। ऐसे electric charge Q, electric current into time, तो यहाँ पर टाइम और करंट आएगा, यानी कि टी की पावर वन, ए की पावर वन, बाकी जीरो रहेंगे, कूलम में नापा जाता है। पोटेंशियल डिफरेंस की बात करें तो वर्क बाय चार्ज, वर्क आप जानते हैं, सीधा चार्ज नीचे लगाइए तो ये आपका वर्क हो गया, साथ में ए की पावर माइनस वन वोल्ट में नापा जाता है पोटेंशियल डिफरेंस। रेजिस्टेंस होता है potential difference by current, Ohm's law है ये, तो एम की पावर वन, एल की पावर टू, टी की पावर माइनस थ्री, ए की पावर माइनस टू ओम में नापा जाता है। कैपेसिटेंस होता है charge by potential difference, M की पावर वन, एल की पावर माइनस टू, टी की पावर फोर, ए की पावर टू, फैराडे में एसआई यूनिट में नापा जाता है। कुछ मल्टीपल्स देख लीजिएगा, सब मल्टीपल्स एसआई यूनिट के ये बहुत काम में आएंगे आपके, सवाल इस तरीके से आते हैं। एक्सा का मतलब होता है ई से रिप्रेजेंट करते हैं दस की घात अठारह। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से शुरू करता हूँ कि डेका से, डेका मतलब दस, हेक्टो दस स्क्वायर, किलो टेन की पावर थ्री, मेगा टेन की पावर सिक्स, जी टेन की पावर नाइन, फिर टेरा टेन की पावर ट्वेल्व, टेन की पावर फिफ्टीन पेटा, और फिर एक्सा दस की घात अठारह।
तो यहाँ आप देखिएगा कि ये, ये एक एक दस बढ़ रहा है और इसके बाद सब जितने दस बढ़ रहे हैं वो दस की घात तीन यानी कि टेन की पावर थ्री से बढ़ रहे हैं। तो डेका हेक्टो किलो तक ठीक, उसके बाद मेगा एकदम टेन की पावर थ्री बढ़ाता है, mega giga tera peta exa. अब कम करते हैं इसको, डेसी दस से नीचे मतलब दस की घात minus one, one by ten, one by hundred centi, one by ten की पावर माइनस थ्री मिली। फिर तीन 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 बढ़ेगा मतलब और दस की घात तीन से डिवाइड हो जाएगा। Micro nano pico femto atto. जो स्टैंडर्ड मेजर है किसी भी क्वांटिटी का, इसको हम कहते हैं यूनिट उस फिजिकल क्वांटिटी। जो फिजिकल क्वांटिटीज है बहुत सारी हैं, बहुत लार्ज है, तो हम क्या करते हैं, कुछ अपने लिमिटेड नंबर के फिजिकल क्वांटिटी चूज करते हैं और उसी से बाकी को रिप्रेजेंट करते हैं। ये जो बेसिक बेसिक हमने चूज की या जो हमने अपने ट्रेडिशनली ले ली, उनको हम कहते हैं फंडामेंटल या बेस क्वांटिटीज। बाकी जो क्वांटिटीज इससे डिराइव करेंगे उन्हें हम डिराइव फिजिकल क्वांटिटीज कहते हैं। सात फंडामेंटल क्वांटिटीज एसआई यूनिट में, एसआई सिस्टम के में आती हैं units. ये होती है length, mass, time, electric current, thermodynamic temperature और ल्यूमिनस इंटेंसिटी और मोल अमाउंट ऑफ सब्सटेंस। दो सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज है एसआई यूनिट में, ये प्लेन एंगल है थीटा और सॉलिड एंगल है, इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है। इसका यूनिट है रेडियन और स्टेरेडियन। छोटे छोटे डिस्टेंस होते हैं, इसको हम मीटर स्केल, वर्नियर कैलिपर या माइक्रो मीटर स्क्रू गॉज से नाप सकते हैं। स्क्रू स्क्रू गॉज की मेजरिंग लेंथ या लीस्ट काउंट आपका टेन की पावर माइनस फाइव होता है। इसी तरीके से वर्नियर कैलिपर का आपका टेन की पावर माइनस फोर तक जाता है। लेकिन जो बड़े डिस्टेंसेस होते हैं, एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंसेस होते हैं, वो हम और भी मेथड उसके लिए यूज करते हैं, जैसे एग्जांपल के तौर पे पैरेलैक्स मेथड। मास और वेट की बात करें तो जितना मैटर है किसी भी सब्सटेंस में उसको मास कहते हैं। ये इसकी इंटरनल प्रॉपर्टी होती है, फिजिकल प्रॉपर्टी है। जो ग्रेविटेशनल मास है जो इस पर काम करता है, यानी कि एम के साथ मास के साथ जो जी लग जाता है, तब ये वेट बन जाता है। एक्यूरेसी मेजरमेंट की ये मेजर करता है कि कितना क्लोजली आपने मेजर किया है, ट्रू वैल्यू के कितना क्लोज है, उसे एक्यूरेसी कहते हैं। प्रिसीजन आपको बताता है किस रेजोल्यूशन तक, किस लिमिट तक आपने उसको मेजर किया हुआ है। एरर, इनएक्यूरेसी फिजिकल क्वांटिटी के मेजरमेंट में उसको नापने में उसे हम एरर कहते हैं, जो चीज इनएक्यूरेसी आती है। दो टाइप के एरर होते हैं, सिस्टमेटिक एरर और रैंडम एरर। जो मैग्नीट्यूड है आपके इंडिविजुअल मेजर्ड वैल्यू की और जो फिजिकल क्वांटिटी है उसका डिफरेंस और उसकी जो मीन वैल्यू है उसको हम कहते हैं एब्सोल्यूट एरर। अगर रेशियो निकालना चाहे मीन एब्सोल्यूट एरर का मीन वैल्यू उस क्वांटिटी जो हमने मेजर की है उसे हम कहते हैं, क्योंकि ये रेशियो है इसलिए हम इसको रिलेटिव एरर कहते हैं, और रेशियो है इसलिए हम इसको फ्रैक्शनल एरर कहते हैं। जब हम रिलेटिव एरर को परसेंटेज में दिखाने की कोशिश करते हैं तो इसे हम कहते हैं परसेंटेज एरर।
कुछ एरर को जब अलग अलग तरीके से मेजरमेंट होता है, एक ही एक्सपेरिमेंट में अगर अलग अलग मेजरमेंट हो रहा है तो हम कंबाइन करते हैं। तो जब एरर कंबाइन होते हैं, जब एक से ज़्यादा फिजिकल क्वांटिटीज उनको मेजर कर रहे होते हैं, तो जो मैक्सिमम एरर आएगी वो किस तरीके से आएगी? एडिशन में z equal to A plus B यानी कि delta z delta A plus delta B, इसका एरर प्लस इसका एरर। इसी तरीके से जब डेल्टा z करेंगे delta A plus delta B, delta A plus delta B. Z की बात करेंगे तो A by B, delta Z by Z करिए इसको delta A by delta delta A by A plus delta B by B. तो मल्टीप्लाई करेंगे तो delta Z by delta A ये इसी के तरीके से आ जाएगा, बिल्कुल सेम इसी तरीके से बनता है। और जब एक्सपोनेंशियल पावर होती है पावर एन, तो ये एन सामने आ जाता है, बाकी डेल्टा ए बाय ए रहता है डेल्टा जेड बाय जेड। इसको हम कॉम्बिनेशन ऑफ एरर कहते हैं। जितने डिजिट आते हैं मेजरमेंट में जिसके लिए हम सर्टेन हैं, साथ में एक एडिशनल डिजिट जो अनसर्टेन है, उन सबको मिला के हम सिग्निफिकेंट डिजिट कहते हैं। जितने ज्यादा आपके पास सिग्निफिकेंट डिजिट रहेगी उतना एक्यूरेट आपका मेजरमेंट होगा। कोई भी जो फिजिकल क्वांटिटी है उसको हम M L T, mass distance time, weight distance time, इनके रूप में हम इसे एक्सप्रेस कर सकते हैं फिजिकल क्वांटिटी को। इसी को हम डायमेंशनल फार्मूला कहते हैं। डायमेंशनल एनालिसिस का अगर हम उपयोग करें तो हम रिलेशन बना सकते हैं, रिलेशन स्थापित कर सकते हैं दो अलग अलग सिस्टम में उसी यूनिट का। हम डायमेंशनल कंस्टेंट डायमेंशनल कंसिस्टेंसी बता सकते हैं कोई इक्वेशन की, बायां हाथ दायां हाथ दोनों बराबर होना चाहिए। इसके अलावा हम अलग अलग फिजिकल क्वांटिटी इसका रिलेशन भी बता सकते हैं, उसका फॉर्मूला भी निकाल सकते हैं। एमसीक्यू देखेंगे इस चैप्टर का, इस डिस्कशन का, जो कि है मेजरमेंट और units. पहला है which of the following physical quantities are derived one, कौन सा इसमें डिराइव्ड है? उत्तर है फोर्स, क्योंकि मास, प्लेन एंगल और टाइम ये सारे हमारे बेसिक बेसिक क्वांटिटीज हैं। Which of the following physical quantities is not a fundamental physical quantity in SI system? SI system में इनमें से कौन सा फिजिकल क्वांटिटी नहीं है? उत्तर है solid angle. One micrometre by one F metre, अभी आपने फैक्टर देखा था, तो ये क्या आएगा? उत्तर आएगा इसका ए। माइक्रो और एफ को लगाइए, पावर आपकी जब ऊपर जाएगी तो केवल आपको टेन की पावर नाइन मिलेगा। जो यूनिट है प्लेन एंगल की एसआई सिस्टम में वो क्या होती है? उत्तर है इसका रेडियन, आर ए डी। जो परसेंटेज एरर है इस डिस्टेंस में वो क्या है? सी 0.4।
क्योंकि ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं, इसका डिस्कशन हम बाकी सवालों में भी करेंगे, इसलिए मैं केवल अभी आपको उत्तर बता रहा हूँ। आपको परसेंट एरर निकालना पता है, 0.5 बाय 125 इंटू हंड्रेड, इस तरीके से इसको करते हैं। डेल्टा जो भी क्वांटिटी है, डेल्टा ए या delta Z by Z into hundred, इस तरीके से किया जाता है। एक एक्सपेरिमेंट में डेंसिटी निकालनी है क्यूब की, जो परसेंटेज एरर है मेजरमेंट का वो है 0.26 परसेंट, और जो परसेंट एरर है मेजरमेंट जो लेंथ का है 0.3 है, तो उसका परसेंटेज एरर क्या होगा, ये भी मैं इसका उत्तर बताऊंगा आपको। बी जरूर मैं चाहूंगा कि इसकी आप कोशिश करें। Z equal to A cube, तो रिलेटिव एरर z में क्या होगा, आप जानते हैं कि जब पावर होता है तो पावर आगे आ जाता है, यानी three into delta A by यानी सी इसका उत्तर है। X is equal to A B और b की पावर है माइनस वन, इसमें डेल्टा ए और डेल्टा बी ये एरर्स हैं मेजरमेंट ए और बी की। आपको मैक्सिमम परसेंटेज एरर निकालना है वैल्यू ऑफ एक्स, वो क्या होगा, ए और बी मल्टीप्लिकेशन है, बी की पावर माइनस वन, तो इसका सीधा उत्तर होगा ये डेल्टा ए बाई ए तो डेल्टा बी बाई बी, और क्योंकि परसेंटेज निकालने के लिए कहा गया है तो हंड्रेड, मल्टीप्लिकेशन में आप सीधा ये कर देते हैं, एडिशन में भी यही करते हैं। जो डायमेंशनल फॉर्मूला है फिजिकल क्वांटिटी का वो आपके पास z equal to m की पावर a, l की पावर b, t की पावर माइनस सी है। परसेंटेज एरर मेजरमेंट जो मास, लेंथ और टाइम का है वो अल्फा, बीटा और गामा। जो परसेंटेज एरर होगा z में वो क्या है, इसका उत्तर है c। A m के साथ लगेगा, b बीटा के साथ लगेगा, c गामा के साथ लगेगा, बस इतना ही होगा। इसको माइनस मत समझिएगा, माइनस नहीं आएगा। एक स्टूडेंट है वो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, उनको निकालना है जी जो है four pi square L by T square, जो एरर है लेंथ में वो डेल्टा एल है, टाइम में डेल्टा टी है, एन जितना हमने आ, कितने बार हमने ये रीडिंग ली। जो मेजरमेंट जी का है वो कब एक्यूरेट होगा, बहुत ध्यान से देखिए इसको। इसका उत्तर है D, one millimetre, delta T आपका पॉइंट वन सेकेंड और एन है आपके पास पचास। सबसे ज्यादा ऑब्जर्वेशन किसमें लिए गए, पचास, सीधी सी बात। When a current of ये 2.5 है, साथ में प्लस माइनस इसका 0.5, एक ये फ्लो कर रहा है वायर में और एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट कर रहा है, रेजिस्टेंस क्या होगा, इसमें आपको सीधा ओम्स लॉ लगाना है और उसके हिसाब से इसका उत्तर आएगा एट प्लस माइनस टू। कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं इसमें और इसमें, बहुत ध्यान से देखिएगा। एक दो तीन चार, पहले तो ये चार तो क्लियर हो गया, यानी कि ये ये आपके ये वाला हट गया। अगला वाले को बहुत ध्यान से देखिए, इसमें हमारे पास एक दो तीन और चार, केवल ये लेंगे, इनको हम नहीं लेते, तो उत्तर होगा चार और चार। नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट डिजिट और फिगर इन दिस कितने हैं इसमें? अभी हमने देखा क्या ले लिया था हमने, तो यहाँ पर केवल छः और जीरो, जब यूनिट के जो नंबर है उसके बाद जब लगता है कोई भी नॉन जीरो नंबर के बाद जीरो, उसको हम इंक्लूड करते हैं, यानी छः और जीरो में आपका दो आएगा। Gravitational force F equal to G, mass M one M two दो ऑब्जेक्ट के और डिवाइडेड बाय आर स्क्वायर। तो ग्रेविटेशनल जो जो फोर्स है या ग्रेविटेशनल फोर्स में जो ये ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है इसका डायमेंशन बताना है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, जी निकालने के लिए आप फोर्स यहाँ लिखेंगे, इंटू आर स्क्वायर करेंगे, आर स्क्वायर को मैं ऊपर ले गया, या एम और एम दो मास है। फोर्स का आप जानते हैं, चाहे तो मास इंटू एक्सेलरेशन करके कर लीजिए, ये डिस्टेंस स्क्वायर है मास मास, तो अगर आप निकालेंगे तो इसका उत्तर आने वाला है ए। क्वांटम थ्योरी के हिसाब से जो एनर्जी है फोटोन जिसकी फ्रीक्वेंसी एफ है उसको E equal to H F कहते हैं, एच आपका प्लैंक कांस्टेंट है। एच निकालने के आप लिए ई बाय फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी होता है वन बाय टाइम, टाइम को ऊपर ले जाइएगा तो आपका उत्तर आएगा इसमें एम की पावर वन, एल की पावर स्क्वायर, टी की पावर माइनस वन। जो डायमेंशन फॉर्मूला है लाइट ईयर का वो सिंपल लेंथ होता है। What is the dimensional formula of solid angle? Solid angle का कोई भी डायमेंशन नहीं होता है, इसलिए जीरो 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 आएगा। The time dependence of a physical quantity P, time time dependence physical quantity की कुछ इस तरीके से दी हुई है। P equal to P zero exponential है minus alpha T square, alpha इसमें कांस्टेंट है, टी टाइम है, पी प्रेशर है। डायमेंशन फार्मूला इस अल्फा का क्या होगा? इसका उत्तर होगा एम की पावर जीरो, एल की पावर जीरो, टी की power minus two, T square. Alpha T इसको जब इसके अंदर आप ये लिख रहे हैं, कांस्टेंट को हटा देते हैं, केवल इसका इसी का आ जाएगा। एनर्जी, मोमेंटम और फोर्स, इसको हमने चूज करना है फंडामेंटल यूनिट। आपको डायमेंशन फॉर्मूला बताना है मास का नए सिस्टम में। तो क्योंकि एनर्जी, मोमेंटम और फोर्स तीनों आप लेंगे और इन दोनों, इन तीनों को मिला के ये बेसिक यूनिट लेनी है आपको, तो ई की power minus one, P square, F की पावर जीरो। अब ये सब सवाल जो है इसको जब एक्चुअल हम क्वेश्चन करेंगे जो इस टॉपिक से रिलेटेड है, उसमें इनको डिटेल में बाकायदा करके दिखाऊंगा। Number of particles crossing a unit area perpendicular to x axis in unit time is given like this. N equal to minus d, n2 minus n1, ये आपके नंबर ऑफ पार्टिकल्स है पर यूनिट वॉल्यूम, और x2 minus x1 आपके, क्योंकि वॉल्यूम एक x1 पे और x2 पे इसका डिफरेंस यहाँ पर बताया गया है। D आपका डिफ्यूजन कांस्टेंट है, आपको d के बारे में निकालना है। तो आप कैसे करेंगे इसका? इसका उत्तर बड़ा बहुत ही आसान है बेसिकली, क्योंकि हमारे पास जो वैल्यूज दी गई है वो, क्योंकि ये number of particles per volume है, वॉल्यूम एक लेना पड़ेगा, एक्स आपका डिस्टेंस है, एक आपका एल की पावर टू और टी की पावर माइनस वन बचेगा।
जो स्पीड है ग्रेविटी की, C speed of gravity waves, gravity waves की जो स्पीड है वाटर में वो प्रोपोर्शनल है अल्फा की पावर, लैम्डा की पावर अल्फा, रो की पावर बीटा और जी की पावर गामा। जहाँ पर लैम्डा आपका वेवलेंथ है, वेवलेंथ आपका मीटर में नापी या लेंथ में नापी जाती है, रो है आपका डेंसिटी, डेंसिटी मास है वॉल्यूम होती है, जी आपका एक्सेलरेशन है। आपको बताना है कौन सा रिलेशन इसमें करेक्ट है, इसको निकालिएगा। उत्तर जो है आपका अल्फा गामा के बराबर है लेकिन बीटा के बराबर नहीं है। यदि डिस्टेंस दो चार्जेस के बीच में टू ए है और जो डायपोल मोमेंट है इस सिस्टम का वो इस तरीके से दिया गया है, P equal to two A into Q, Q इस पे चार्ज है, डायमेंशनल फॉर्मूला P का क्या होगा। अब ये टू ए ये आपका अगर कांस्टेंट आता है तो आपको सीधा P का क्या लिखना है, D, M की पावर जीरो, L की पावर वन, T की पावर वन और A की पावर वन, सीधा इसका लिख देना आपको। अगर एक gram centimetre second per second X N S के बराबर है तो एक्स क्या है, इसमें न्यूटन और सेकंड दिया हुआ है, इसके फॉर्मूला रखेंगे और इसमें कन्वर्जन करेंगे आप ग्राम का, सेंटीमीटर का, सेकंड का इनमें, तो आपका उत्तर आएगा one into ten to the power minus five. Equation stationary wave का y equal to two A sine k x cos omega t, जहां पर a और x आपका मीटर में है, w आपका एंगुलर वेलोसिटी है, डायमेंशन a बाई के का क्या होगा, तो a बाई के का कैसे निकालेंगे आप, उत्तर है इसका d, यानी कि m की पावर जीरो, l की पावर टू, t की पावर जीरो। इन सब के बारे में मैं बहुत तफसील से बात करूंगा, इन सबको हम सॉल्व भी करेंगे। अभी फिलहाल मैं केवल आंसर बता रहा हूँ और जब इसके क्वेश्चंस आएंगे तो हम इसको एक एक करके सॉल्व करेंगे। तो अगर ये नहीं आपको नहीं अभी कुछ जम रहा है, केवल आंसर बता रहा हूँ मैं, लेकिन इनको हम प्रॉपर करेंगे। तो P plus A by V square, V minus B R T, ये इक्वेशन है। Dimension formula A by V का क्या होगा, प्रेशर वॉल्यूम और टेम्परेचर रखिए यहाँ पर, आपके पास उत्तर आएगा m की पावर वन, L की पावर टू, T की पावर माइनस टू। ये सारे क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चन को एक एक करके करेंगे। जो जो इसमें अपने एमसीक्यू में देखे वो सारे हम यहाँ से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो ये चैप्टर की बात हुई आपके मेजरमेंट और एसआई यूनिट, या यूनिट किस तरीके से मेजर करते हैं और कैसे उनको रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि आगे चल के जितने भी क्वेश्चंस आने वाले हैं, जितने भी टॉपिक आने वाले हैं, उसमें हम इस मेजरमेंट और इस एमएलटी का जो सिस्टम है उसको हम प्रॉपर लगाएंगे। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।